नमस्ते सभी को। आज 7 सितंबर 2023, आप सबका स्वागत आज की चर्चा में और आप सभी को जन्माष्टमी की बहुत बहुत बधाई हो। आज जिस विषय पे हम चर्चा करने वाले हैं, जनरली उसे अवॉइड किया जाता है कि जो live-इन relationships हैं उनका लोगों पर क्या प्रभाव पड़ता है, स्पेशली उन दोनों लोगों पर जो इस रिलेशनशिप में रहते हैं। तो उसके लिए हमारे साथ आज जुड़ रही हैं ज्योति तिवारी जी, जिनसे आप ऑलरेडी परिचित हैं। नमस्ते ज्योति जी।
नमस्ते नीरज।
और डॉक्टर राजीव मिश्रा जी, नमस्ते मिश्रा जी, स्वागत है आपका
नमस्कार।
और आपको जन्माष्टमी की बहुत बहुत बधाई हो।
आपको भी।
आज का जो डिस्कशन हम करने वाले हैं उसका जो बैकग्राउंड है मैं एक बार दर्शकों को दे देता हूं। अभी पिछले हफ्ते Allahabad High Court का एक निर्णय था जिसमें उन्होंने कुछ कमेंट्स किए थे जो बड़े इंटरेस्टिंग हैं और उनका ये कहना है कि जो live-इन relations हैं they can not provide stability, difficult for a woman to find husband after coming out of such relations. ये तो हेडलाइन है केवल इसकी, लेकिन और उन्होंने बहुत सारी ऑब्जर्वेशंस दी हैं। अब आज के वातावरण में जब बहुत वोकिज्म फैला हुआ है और उसे क्या बोलते हैं, वोग में है वोकिज्म या the in thing है या उसकी हवा चल रही है, और स्पेशली जब हमारे सर्वोच्च न्यायालय के जो चीफ जस्टिस हैं चंद्रचूड़ जी, उन्होंने भी इस तरह की टिप्पणियां की हैं कि there is no absolute concept of man and woman. हालांकि उसका कॉन्टेक्स्ट थोड़ा अलग था, लेकिन पिछले कई वर्षों से जो नियम बनते आ रहे हैं और जिस तरह के ऑर्डर, जिस तरह के जजमेंट्स कोर्ट्स में से आ रहे थे, उनके ये कुछ हद तक कहना भी शायद गलत होगा, बहुत हद तक उनके विपरीत जाता हुआ दिखाई देता है। और अब समाज में जहां तक मैंने देखा है वही बिल्कुल शार्प दो ग्रुप्स बने हुए हैं। एक का कहना है कि ये क्या हमें क्या रिग्रेसिव जजमेंट है कि जस्टिस कौन है जो इस तरह की बात कर रहे हैं, और दूसरे वो हैं वो जो रिलीफ फील कर रहे हैं कि कम से कम किसी ने ऐसी बात कहने का साहस तो किया, नहीं तो आजकल का जैसा माहौल बना हुआ है उसमें इस तरह के कड़वे सच बोलना जनरली लोगों के बस में नहीं है, क्योंकि उनको वो आजकल एक शब्द चलता है कि सोशल मीडिया पे लिंच कर दिया जाता है। और जिन न्यायमूर्ति ने कहा है उनका नाम जस्टिस सिद्धार्थ है। तो ऐसे वातावरण में लगता है कि किसी ने साहस किया है ऐसी बात करने का। ज्योति जी, आप क्योंकि युवाओं से जुड़ी रहती हैं और काफ़ी उनकी पल्स को समझती हैं, तो क्या कहेंगे, इसका रिएक्शन कैसा आना चाहिए था?
जी, थोड़ा गलत बोला उन्होंने, उन्होंने महिलाओं के लिए बोला। मैं एकदम आपको आज का सच दे रही हूँ। सच ये है कि लिव-इन में रहना लड़कों के लिए बहुत ज्यादा डेंजरस है। आज ही की घटना मैं बता रही हूँ, बैंगलोर में एक लिव-इन पार्टनर वुमन ने अपने लिव-इन पार्टनर का मर्डर किया। जो थोड़ी सी बात थी, उनका कुछ तो डिस्प्यूट चल रहा था जिसपे उसने मर्डर कर दिया। और हम आफ्ताब और श्रद्धा का केस ऑलरेडी देख चुके हैं, तो वो कहाँ तक जाता है हमें पता है। दूसरी बात ये है कि मैं क्यों कह रही हूँ कि लड़कों के लिए बहुत डेंजरस है, क्योंकि आप अगर आज रेप के मामले चेक करेंगे, rape is a heinous crime, हम सब मानते हैं, ठीक है, और रेप क्या होना चाहिए वो भी हम लोगों के दिमाग में अच्छे से पता है, लेकिन सच्चाई ये है कि रेप के ज्यादातर मामले जो है वो फॉल्स प्रॉमिस ऑफ मैरिज के हैं, जहां पर कुछ दिन लिव-इन में रहे, झगड़ा हुआ, अब लड़का तो अलग होना चाहता है। एक और डिसीजन आया था कि लड़की को आप फोर्स नहीं कर सकते हैं कि आप मेरे से शादी करो, लेकिन लड़के को आप फोर्स कर सकते हैं, क्योंकि उसके ऊपर रेप का इल्जाम लग जाता है कि आपने फॉल्स प्रॉमिस ऑफ मैरिज पर रेप इसके साथ किया। हालांकि वो कंसेंटेड सेक्स था, हम जानते हैं दो युवाओं के बीच में था, they consented to go, but क्योंकि अब लड़का बैकआउट कर रहा है तो लड़की उसके ऊपर रेप का इल्जाम लगा रही है। और दूसरे एक जजमेंट में, जो कि अगर आप चाहेंगे तो मैं आपसे शेयर भी कर दूंगी वो जजमेंट, कहते हैं कि आप लड़की को फोर्स नहीं कर सकते शादी के लिए। तो इन्होंने बोला तो ये है कि लड़की को नहीं मिलता है हस्बैंड, जो कि अब मुझे नहीं लगता कि उतना फर्क पड़ता है किसी को, कोई भी नहीं देखता है कि don't check a girl's background और ये सारी चीजें भी वोक वाली चल रही हैं। ये बिग सिटीज में बहुत ज्यादा हो रहा है, हालांकि स्मॉल सिटीज में भी मैंने अभी केसेस देखे हैं, पर हाँ बिग सिटीज में, और हमें ये भी देखना पड़ेगा ये कौन लोग हैं जो लिव-इन में रहने को रेडी हैं, it's not so advance अभी। पर हाँ थोड़ा गलत उन्होंने बोला, difficult for a woman to have a husband, partially ठीक है, लेकिन very dangerous for a man to live in with a woman, क्योंकि उनको पता है कि उनके ऊपर वो दो धारी तलवार लटक रही है। The moment वो बैकआउट करेगा उसके ऊपर केसेस आएंगे। मेरे पास एक ऐसा भी केस आया था जहां पुलिस वाला ऑलरेडी मुझसे कह रहा था कि मैम ऐसा करिए कि आप इनको कहिए कि ये शादी कर ले उससे, क्योंकि वो लड़का मान नहीं रहा था कि मुझे शादी नहीं करनी इस लड़की से, और हमने म्यूचुअली डिसाइड किया था कि ये तो बस हम 2-3 साल रहेंगे और फिर हम अलग हो जाएंगे। तो उसने बोला कि 498 लगेगा, उससे बाहर आना मुश्किल नहीं है, एक बार रेप का केस लग गया तो ये लड़का अंदर जरूर जाएगा। तो ये थोड़ा गलत है, थोड़ा क्या काफी गलत है, मैन के पार्ट पर तो काफी गलत है, क्योंकि मैं बहुत सारे लड़कों को फॉल्स मैरिज के प्रॉमिस पर जेल जाते हुए देख रही हूँ और बहुत डेंजरस सिचुएशन है उनके लिए।
जी, ओके। राजीव जी, जनरली ऐसा एक परसेप्शन है कि जो लिव-इन रिलेशन है इसमें जो लड़का है उसके तो मौज ही मौज है कि उसको कोई कमिटमेंट तो है नहीं है और बिना कमिटमेंट के वो रह रहा है, और एक आइडली एक जो यंग लड़का है उसको और क्या चाहिए कि उसको पसंद की लड़की मिल जाती है, उसके साथ रहने को तैयार है, और जो बैगेज होता है शादी का उसके साथ नहीं है, तो वो तो उसके लिए it is like a dream come true कि चलो 6 महीने इसके साथ रह लेता हूँ फिर किसी और के साथ रहूंगा। लेकिन ज्योति जी जो कह रही हैं वो तो बिल्कुल ही एक अलग स्पिन आ जाता है उसमें। हाँ, म्यूट है, आप म्यूट में हैं
सॉरी, ज्योति जी ने तो सही से बता ही दिया कि बैगेज कितना बड़ा है।
जी।
और हम वेस्टर्न वर्ल्ड से नकल कर रहे हैं,
हम्म।
लेकिन वेस्टर्न वर्ल्ड के सिचुएशंस हमारे यहाँ नहीं है और पूरी तरह नकल भी नहीं कर रहे। यहाँ पर ऐसी कोई समस्या नहीं है कि लड़के ने शादी से इनकार कर दिया तो उसके ऊपर रेप का केस लग जाएगा। Sex on the pretence of marriage को रेप का ग्राउंड पता नहीं दुनिया में और किसी देश में माना जाता है कि
नहीं, ये सिर्फ हमारे यहाँ।
तो यह एक विचित्र सा सिस्टम है। शायद इस सिस्टम का फायदा यही हो कि यह लिव-इन रिलेशंस को डिटर करे,
हम्म।
के लिए डिटरेंस का काम करे, यही शायद फायदे का काम कर जाए।
हम्म।
देखिए वेस्टर्न वर्ल्ड में इसको कैसे देखा जाता है, मैं सिर्फ इसके बारे में बात करूँ। वेस्टर्न वर्ल्ड में इसको मैरिड होने की तैयारी के रूप में देखा जाता है। आप यूं ही किसी के साथ रहने नहीं लगा जाते। डेटिंग का एक प्रोसेस होता है, लड़के लड़की मिलते हैं, लड़के लड़की मिलते हैं, वे घूमते हैं, एक दूसरे को जानते हैं, उनके बीच में सेक्स भी होता है, लेकिन वो साथ नहीं रहते। लिव-इन का कंसेप्ट जो है वह बेसिकली नेक्स्ट स्टेप फॉरवर्ड है कि उनके माइंड में शादी या साथ में जिंदगी बिताने का विचार होता है, तभी वे साथ रहना शुरू करते हैं। तो वे साथ रहकर देखते हैं कि साथ रहने में क्या-क्या समस्याएं आएंगी। जिस पर्सन को हम एट his best और एट हर बेस्ट कुछ देर के लिए जानते हैं, वह सचमुच में उसके साथ जीना कैसा होगा, इसको वे जानने का प्रयास करते हैं। इसके पीछे का कारण क्या है? इसके पीछे का कारण यह है कि यहाँ ऑलरेडी डिवोर्सेस जो है 50 to 70% के रेट तो उनका लॉजिक होता है कि आज हम शादी कर लें, मोर देन 50% चांस है कि हम 2 साल बाद अलग हो जाएंगे। तो हम साथ रह के देख लें कि exactly how it is going to feel, क्योंकि कुछ दिनों के लिए डेटिंग में to be your best self आसान है। कोई बंदा कुछ देर के लिए मिला, वो सबसे अच्छे कपड़े पहनेगा, सबसे अच्छी स्माइल रखेगा, सबसे अच्छा बिहेवियर रखेगा, उसके साथ जीवन कैसा होगा इसका अंदाजा नहीं लगता। तो जब लड़के और लड़की स्वयं शादी के निर्णय ले रहे हैं इस वर्ल्ड में, वेस्टर्न वर्ल्ड में, तो इनके लिए यह आवश्यक है कि ये साथ, यह सेफ भी है कि ये साथ रहकर देख लें कि भाई शादी चलने वाली है या नहीं है। भारत में ऐसी बात नहीं है। भारत में शादियां सामान्यतः मोर ऑफ्टन देन not चलती हैं, क्योंकि उसके पीछे की जो वेटिंग प्रोसेस है वो बहुत स्ट्रांग है। परिवार एक दूसरे को जान लेता है, इवन लव मैरिजेस भी होते हैं तो उनमें परिवार एक दूसरे से मिलते हैं। एक सोशल प्रेशर जो परिवार के मिलने से और परिवार के कंसेंट से जो सोशल प्रेशर बनना चाहिए वह बनता है। मेरे परिवार में भी हुआ है, हमारे अगली पीढ़ी में बच्चों ने बच्चियों ने लव मैरिज किया है। तो लव मैरिज ऐसे किया है कि भाई दोनों परिवार आपस में मिले, एक दूसरे को जाना, फिर उनकी शादी अरेंज की गई, फिर उन्होंने शादी की। तो जो परिवारों के इस डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में शामिल होने से जो अप्रोप्रिएट सोशल प्रेशर बनता है, जो शादी को विपरीत परिस्थितियों में भी चला देता है, नेविगेट कर देता है, जब कठिन समय आता है, जब आपस में खटपट होती है, जब कुछ बातें नहीं अच्छी लगती हैं, तो भी आप उन चीजों को टाइड ओवर करते हैं, तो वह लव मैरिजेस में भी भारत में वह स्थिति मौजूद है। तो भारत में यह ट्रायल एंड एरर कि हम 6 महीने साल भर साथ रह के देख लेते हैं तब शादी करेंगे, यह आवश्यक नहीं है। और यह बल्कि क्या है कि शादी के पहले कुछ महीने और पहले कुछ साल जो बॉन्डिंग के होते हैं वे लॉस्ट हो जाते हैं। आप ऑलरेडी साथ रह रहे हो, marriage does not provide that extra bonding that marriage is supposed to provide. तो भारत की जो सामाजिक स्थिति है वह इतनी अलग है कि इसमें लिव-इन में रहने के लाभ कोई नहीं है और नुकसान ही नुकसान है। मैं अभी भी इसको लिव-इन में रहने के मोरल इश्यूज पे नहीं ला रहा हूँ, उसका मैं कहता हूँ आप मोरल इश्यूज पे लाएं भी तो अगली पीढ़ी सुनने वाली नहीं है।
हाँ,
अगली पीढ़ी कहेगी आप अपनी मोरलिटी अपने साथ रखो, ठीक है। तो ये आर्गुमेंट जो अगली पीढ़ी जो कि इस पूरे प्रोसेस का सेंटर है, अब हम और आप लिव-इन मैरिज अच्छा है कि बुरा है, यह मेरे आपके ज्योति जी के लिए रिलेवेंट प्रश्न नहीं है, हमारे बच्चों के लिए रिलेवेंट प्रश्न है। तो हम उनके ऐसे इश्यूज नहीं ला सकते जिसको वो रिजेक्ट कर देंगे। तो अगर हम इसके मोरल इश्यूज लाएंगे वो कहेंगे हमारे लिए ये इशू नहीं है। मैं सिर्फ इसके प्रैक्टिकल इश्यूज ला रहा हूँ कि वेस्टर्न वर्ल्ड में लिव-इन रहना न सिर्फ लाभदायक है बल्कि आवश्यक है, क्योंकि उसका रिस्क है कि अगर आप लिव-इन में नहीं रहते हो, अगर आप बंदे के साथ रह के नहीं देखते हो, you run a 50 to 70% risk of going through a divorce. So better आप पहले ही सॉर्ट आउट कर लो और जान लो एक दूसरे। लेकिन भारतीय कंटेक्स्ट में ये उसका उल्टा नुकसान है और लीगल नुकसान भी है जो ज्योति जी।
तो इससे पहले कि मैं ज्योति जी के पास जाऊं, आप एक बात का आंसर दीजिए जो आपने कहा कि वहां पर डिवोर्स रेट वेस्ट में 50 to 70% है, तो जो लिव-इन वाला स्टेप है इसके होते हुए 50 to 70% है या ये बाद की डेवलपमेंट है?
कहना कठिन है, पहले मुर्गी आई कि अंडा, लेकिन जो स्थिति है 50 to 70% जो डिवोर्स रेट है, इसके रहते कोई भी पर्सन यह रिस्क लेने को तैयार नहीं है इस वर्ल्ड में कि भाई मैं इस लड़की से आज मिला, कल मुझे पसंद आ गई, परसों मैं शादी करूंगा और तब मैं इसके साथ रहूंगा। इसके लिए कोई तैयार नहीं, क्योंकि उससे भी बड़ी बात है कि जो सोशल वेटिंग प्रोसेस है वह नहीं है। यह डिसीजन पूरी तरह से लड़के और लड़की ने लेना है। सोशल वेटिंग प्रोसेस जो भारत में होता है कि नहीं यार मुझे उसकी फैमिली अच्छी नहीं लगती, वो लड़का के लक्षण ठीक नहीं है, हमने पता किया है कि उसकी ये खराब आदतें हैं, तुम संभल जाओ, या जो वेटिंग प्रोसेस होता है हमारे समाज में, इवन लव मैरिज में भी इफेक्टिव होता है, वो वेस्टर्न वर्ल्ड में नहीं है।
जी।
तो उन्हें यह करना ही पड़ेगा, क्योंकि बिना किसी के साथ रहे अगर आप जा रहे हैं, आप एक बहुत बड़ा रिस्क ले रहे हैं। अब 50 to 70% जो डिवोर्स रेट है वो मल्टीफैक्टोरियल है। पहला फैक्टर उसका यह है, जो 50s, 60s, 70s के समय में जो फेमिनिज्म आया, तो उससे महिलाओं के माइंडसेट में एक मेजर परिवर्तन आया कि, और यह सच है कि मैरिज जो है वो महिलाओं के एडजस्टिंग एबिलिटी की वजह से चलता है। एडजस्टिंग एबिलिटी महिलाओं में अधिक होती है। वे अपना परिवार, भारतीय कंटेक्स्ट में तो बिल्कुल सही है कि वे अपना परिवार छोड़कर दूसरे परिवार में जाते हैं, तो उन्हें एडजस्ट करना हो। तो जो फेमिनिज्म आया उसने महिलाओं की इस एडजस्टिंग कैपेसिटी का नाश कर दिया।
दूसरा जो मेजर फैक्टर है वह यह है कि वेलफेयर स्टेट आया तो स्पेशली अमेरिका में तो लोगों के लिए अपने परिवार को छोड़ के एक फुट लेना आसान हो गया। बात बन नहीं रही है, चलो चलते हैं। लड़की भी बोलती है कि यार ये आदमी पैसे नहीं कमाता, इसके साथ रहने से अच्छा है मैं इसको डिवोर्स दे दूँ, सिंगल मदर रहूंगी तो सरकार से पैसे मिलेंगे, मेरा घर अच्छे से चले। तो सरकार बहुत तरह से वेलफेयर स्टेट ने डिसोल्यूशन ऑफ फैमिली को सब्सिडाइज किया और इंसेंटिवाइज किया। तो यह यहाँ पर डिवोर्स रेट का 50 to 70% होना मल्टीफैक्टोरियल है और इसमें लिव-इन में रहना या नहीं रहना एक फैक्टर, इंपॉर्टेंट फैक्टर नहीं।
जी, ओके। ज्योति जी, जब हम ये जिस जजमेंट की आज हम बात करें कि जज ने एक ऑर्डर पास किया इस तरह का, तो उसने स्पेसिफिकली बात की लड़कियों पे। अब लड़कों का आपने बताया कि लड़के इसमें ज़्यादा मुसीबत में फंसते हैं कि वो जैसे चूहे को चूहेदानी में पनीर का टुकड़ा दिखाई देता है, वो उसमें घुस तो जाता है लेकिन अब बाहर नहीं आ सकता।
बिल्कुल।
लड़की अगर चाहेगी तो उसे छोड़ देगी, फिर कुछ नहीं होने वाला, लेकिन लड़का चाहेगा तो वो नहीं निकल सकता।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसका मतलब लड़का तो वो जैसे डायलॉग था ना, ठाकुर तो गियो, तो लड़का तो गया, वो तो उसके चंगुल में गया फंस।
हम्म। हम्म। जी।
ये तो एक एस्पेक्ट हुआ। दूसरा ये है कि लड़की रही, मान लीजिए 1 साल 6 महीने, किसी भी टाइम पीरियड रही, 2 साल रही, उसके बाद वो म्यूचुअली एग्री करके अलग हो जाते हैं।
हम्म।
तो लड़की किसी और के साथ रह लेती है, मान लीजिए 6 महीने, साल, 1.5 साल और रह लेती है। तो ऐसे उसने 2-3 पार्टनर, 1 2 3 पार्टनर चेंज कर लिए।
हम्म।
अब उसके मैरिज प्रॉस्पेक्ट्स पर प्रभाव पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा?
101% पड़ेगा। अगर हम ऐसे बात करें, इंडिया में आज भी लड़की की चेस्टिटी मैटर करती है, ठीक है, वर्जिनिटी बहुत बड़ा इशू है, इस बात को मैं मानती हूँ। लेकिन आप ये देखिए कि लड़के के लिए कमाना उतना ही बड़ा इशू है। अगर वो ना कमा रहा हो तो भी यहाँ पर आप दोनों इक्वल पर हैं, लेकिन उसको ज्यादा दिखाया जाता है कि चेस्टिटी ना भी हो तो भी चलेगा। हालांकि बड़े शहरों में तो उतना फर्क नहीं पड़ता है, बट छोटे सिटीज में है। अगर आपका बैकग्राउंड पा लिया गया कि इसका बॉयफ्रेंड था या ये एक रिलेशनशिप में रह चुकी है, फिर वहां छोड़ा है इसने और फिर ये आ रही है, तो डेफिनेटली उस लड़की के कैरेक्टर पर क्वेश्चन आता है। छोटे सिटीज में तो डेफिनेटली आता है, और उसकी शादी होना मुश्किल होगा। मुझे समझ में आ रहा है वो जज साहब क्यों कह रहे हैं, क्योंकि मैं बार बार ये चीज देखती हूँ कि जब शादियां भी सेटलमेंट के उस पर आती हैं, तो जब पूछा जाता है कि भाई एलिमनी किस चीज की मांग रहे हो, जब कोई डिवोर्स दोनों में कोई डाउरी हुआ नहीं था, कुछ भी डिवोर्स के टाइम में ये देखा जाता है कि भाई कितना लेन देन हुआ था, कोई लेन देन नहीं हुआ था। तो कई बार जजेस ये बोलते हैं कि आपने लड़की खराब कर दी, तो बहुत अजीब लगता है सुनने में, बट I know वो किस चीज के बारे में बात कर रहे हैं कि लड़की का एक एक्चुअली सेक्सुअल पार्टनर था, अब नहीं है यानी वो दूसरे के पास जाएगी तो उसके अपने विचार होंगे, क्योंकि यहाँ पर चेस्टिटी को लेके बहुत सारे प्रश्न होते हैं। वो पार्ट मुझे बिल्कुल समझ में आ रहा है, मगर हमें ये देखना पड़ेगा कि वहीं पर लड़के के ऊपर भी प्रश्न आते हैं कि आप कितना कमा रहे हो, और उसके भी पार्टनर से फर्क पड़ता है कि ये लड़का वुमनाइजर रहा होगा क्योंकि इसके भी 4-5 पार्टनर्स रह चुके हैं। तो वो जज साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, उसके लिए मुश्किल आएगी। शायद इसीलिए यहाँ पर ये व्यवस्था थी कि एक सर्टेन एज के बाद लड़कियों की शादी कर दी जाएगी और उनके ठीक है 1-2 पार्टनर है चलता है, उससे ज्यादा पार्टनर नहीं होनी चाहिए। और वैसे अगर आप देखेंगे स्पिरिचुअल, आप किसी भी गुरु से बात कर लीजिए, ज्यादा पार्टनर्स होना किसी के लिए भी ठीक नहीं है। वो बोलते हैं आजकल के जमाने में तो हम वैसे भी देख रहे हैं एसटीडीज जिस तरह से यूएस में तो हम जानते हैं कि क्या चल रहा है, बाकी और कंट्रीज में स्पेसिफिकली यूनाइटेड स्टेट्स की अगर हम बात करें तो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज एक बहुत ही अलार्मिंग स्टेज पर है। आप स्पिरिचुअल गुरु से बात करें, आप डॉक्टर्स से बात करें, डॉक्टर साहब हमारे साथ हैं, और आप किसी से भी और किसी से भी बात करें तो मल्टीपल सेक्सुअल पार्टनर्स होना ना आदमी के लिए उतना अच्छा है, उतना नहीं बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, और ना महिला के लिए अच्छा है। तो वो शायद ये जो नियम थे वो ये बताए गए थे कि नहीं अच्छा है, उसके बाद वो कड़े होते चले गए कि महिला सबको साफ सुथरी ही चाहिए। ये तो मैं भी कहती हूँ कि जब आप ये कहते हैं कि मुझे ऐसी वाली लड़की नहीं चाहिए, तो आप खुद को भी देखिए पहले कि आप कितने पार्टनर्स के साथ एक्टिव रह चुके हैं। इट्स दोनों के लिए सही है। पर यहाँ पे जज साहब ने जो बात कही वो बिल्कुल मैं मानती हूँ कि उसके लिए डिफिकल्ट है एक पार्टनर ढूंढना, और उसके लिए ये भी डिफिकल्ट है कि अब उसको बचाने कौन आएगा, क्योंकि मैं बार बार बोलती हूँ कि लड़कियों को कभी अपना सपोर्ट सिस्टम खत्म नहीं करना चाहिए। श्रद्धा वाकर के केस में क्या हुआ था, वो अपने फादर से लड़के गई थी उस लड़के के साथ रहने के लिए कि अब आपको मेरी जिंदगी पर कोई अधिकार नहीं है, मैं अपना डिसीजन ले सकती हूँ। और आखिर में पिता ही गया अपनी लड़की के टुकड़ों को समेट कर लाया, जिसे कहा जाता है। तो जब आप ये कर रही होती हैं तो आप जानती हैं कि आप कौन से समाज में रह रही हैं। जैसा डॉक्टर साहब ने कहा कि वेस्टर्न समाज और भारतीय समाज बहुत अलग है, तो आपको अपना सपोर्ट सिस्टम खत्म नहीं करना। और मैं बार बार ये बात कह रही हूँ कि शायद चेस्टिटी या वर्जिनिटी या जो भी हम कहें उसको, पवित्रता को एक बार को पुरुष तो फिर भी स्वीकार कर ले जाएगा, चार महिलाएं ही बात कर रही होंगी उसके बारे में, जिसको नहीं भी पता होगा यही आके इंफॉर्मेशन देंगी, ओ ये तो वहां उसके साथ रहती थी। तो ये जो सिचुएशन होती है ना, ये लड़की के लिए बड़ी दुखदाई होती है। तब उसे एहसास होता है कि अच्छा ये तो मेरे से गलती ही हो गई। इसी बात को जज साहब ने ऐसे पॉइंट आउट और किया, जैसे आप कह रहे हैं उसमें और बहुत सारे पॉइंट्स हैं, बट ये मेन लाइन थी, मैं ये बिल्कुल समझ सकती हूँ। इसीलिए मैं कह रही हूँ कि यहाँ पर यदि लिव-इन आ रहा है तो अगर आप जज साहब ये सोचते हैं कि हाँ लिव-इन अब आ गया है तो उसके लिए गाइडलाइंस दे दें, और ये फॉल्स प्रॉमिस ऑफ मैरिज, क्योंकि मैं अभी फिलहाल ये मानती हूँ, जैसा कि डॉक्टर साहब ने कहा, मेरे तक तो ठीक था, मेरे बच्चों के लिए मैं बिल्कुल अलाउ नहीं करूंगी कि आप बिना जाने जाके किसी से शादी कर लो। तो कोर्टशिप और डेटिंग आज के टाइम में स्पेशली लड़कों के लिए और लड़कियों के लिए भी बैकग्राउंड पता करना, साथ घूमना, आदतें जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारा समाज बहुत तेजी से बदल रहा है, अब ऐसा नहीं हो सकता है कि माँ बाप मिलकर डिसाइड कर लें। मैं बिल्कुल भी नहीं उसका फेवर करती हूँ, क्योंकि दोनों में कंपैटिबिलिटी होना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हम बीच में हैं अभी, ना हम मोरालिटी पकड़ के चल पा रहे हैं, ना हम पूरी तरह से आधुनिक हो पा रहे हैं, हम कहीं बीच में हैं अभी। तो हम वो भी सही है, लेकिन फिर इसमें गाइडलाइंस होनी चाहिए कि क्या क्या चीज फॉलो होगा, और मान लीजिए कल को टूटता है तो क्या होगा। यहाँ क्या हो रहा है कि जज साहब जो है डोमेस्टिक वायलेंस का भी केस जो है live-in relationship में लड़कों पे लगा रहे हैं और मेंटेनेंस भी पे कर रहा है बॉयफ्रेंड कहीं कहीं। तो जब इतना सब हो गया तो विवाह कर लेने में क्या बुराई है फिर? मुझे यही बात नहीं समझ में आ रही कि सारे प्रॉब्लम्स यही आ रहे हैं कि आपकी माँ आती है तो ये होता है, आपके परिवार वाले ये बात कर रहे हैं, तो ये सब कुछ माहौल विवाह जैसा बन गया लिव-इन में भी, इंडिया में स्पेशली। तो अब क्या कमी रह गई है? तो इसलिए यदि लड़की को ये लगता है कि हाँ कल को ये प्रश्न आएगा, और आपको पता है आप एक ऐसे समाज में जी रहे हैं जहां पर अभी भी लड़के की जेब देखी जाती है और लड़की का मुंह देखा जाता है, फेस देखा जाता है और वर्जिनिटी देखी जाती है, तो आपको जरूर सोचना पड़ेगा कि हमको क्या करना है। अंधी नकल बिल्कुल नहीं करनी, क्योंकि मैं बार बार ये चीज कहती हूँ, कानूनों में हर चीज में हम लोग भी जो अंधी नकल कर रहे हैं ना, उससे प्रॉब्लम हो रही है। हम लोग को बैठ के अपने कानून अलग से ड्राफ्ट करने पड़ेंगे कि हमारे समाज के लिए क्या जरूरी है।
जी।
मैं इसमें एक बात जोड़ना चाहूँगा।
हाँ जी।
मेडिकल साइड या मोरल साइड के अलावा उसे असहमति नहीं दिखा रहा हूँ, उसमें कुछ और जोड़ने का प्रयास कर रहा हूँ। जिन लोगों के पहले रिलेशन टूटते हैं, उनके सबसेक्वेंट रिलेशन टूटने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो वेस्टर्न वर्ल्ड में देखा गया है कि जिसकी पहली शादी टूटी है, उसकी दूसरी पहली शादी का डिवोर्स रेट 50% है, दूसरी शादी का डिवोर्स रेट 28% है और तीसरी शादी के टूटने का डिवोर्स रेट 90। तो यह जो आदत होती है, आप सोचते हैं, आप यह माइंडसेट डेवलप कर लेते हैं कि चला तो चला, नहीं चला तो तोड़ लेंगे। तो आप पहली बार में यह ट्रॉमेटिक होता है, आप नहीं करना चाहते हैं, उसके बाद आदत पड़ जाती है। तो यह जो आदत है लिव-इन से कैरी ऑन हो सकती है मैरिजेस में। और आपके दो, जैसे आप दो लिव-इन पार्टनर से अलग हुए, फिर बाद में वाइफ से भी अलग हो लेंगे, बाद में हस्बैंड से भी अलग हो लेंगे। तो मैरिजेस के टूटने का रेट बढ़ने का खतरा भारत में इससे जुड़ सकता है। अभी हम रिलेशंस को जैसे अप्रोच करते हैं कि भाई ठीक है, कोई लड़की पसंद आई नहीं आई जो भी है, लेकिन एक बार उससे रिलेशन बन गया तो हम उसके प्रति हमारा साइकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू होता है कि यह लाइफ लॉन्ग है, यह जिंदगी भर के लिए।
हम्म।
यह जैसे जैसे चेंज हो रहा है वैसे वैसे शादी से बाहर निकलना, शादी को तोड़ना भी लोगों को आसान लगने लगेगा और इसके विपरीत प्रभाव पड़ेंगे।
जी।
मुझे इससे वो नेटफ्लिक्स की सीरीज याद आ गई, बहुत सारे लोगों ने देखी भी होगी, सेक्स लाइफ, ठीक है, वो थोड़ी कंट्रोवर्शियल थी बट वो एग्जैक्टली ऐसे ही चलती है, जहाँ पे एक बॉयफ्रेंड है जिसके वो बहुत ही केयरलेस बॉयफ्रेंड है जो बिल्कुल उसकी केयर नहीं करता, but he is very good बाकी सब चीजों में। तो ये लड़की बाद में उसको छोड़ देती है और शादी करती है, बट वो बार बार कंपेयर करती है अपने हस्बैंड को उस बॉयफ्रेंड से, और फिर वो शादी टूट जाती है, जैसा कि डॉक्टर साहब ने बोला, क्योंकि उसको बार बार याद आता है नहीं वो तो ऐसे करता था, ये तो ऐसे करता था, तो वो कंपेरिजन चलता ही रहता है। तो कंपैटिबिलिटी जब कोई बोलता है ना, आजकल जो कपल्स आते हैं मेरे पास कभी कभी मैरिज काउंसलिंग के लिए, तो वो बोलते हैं हमारी वाइब मैच नहीं हो रही। तो मैं उनसे पूछती हूँ वाइब मैच मतलब क्या, क्या मैच करवा रहे हो आप, मुझे बताओ तो सही कि क्या क्या देखो आप एक ज्वाइंट फैमिली में रह रहे हो, आपकी सास से नहीं बन रही है या देवर से नहीं बन रही है या ग्रैंड पेरेंट्स से नहीं बन रही है, I understand, वो सब समझ में आता है। महिलाओं की अपनी पॉलिटिक्स कैसे चलती है मुझसे बेहतर कोई नहीं जान सकता। लेकिन जब आप ये कहते हैं ना कि मेरी वाइब नहीं मैच हो रही और ये क्या ऐसे कर रहा है, ये सब मुझे बिल्कुल इररिलेवेंट लगता है।
हम्म।
लेकिन कहीं कहीं पर बात ऐसे आ जाती है कि लगता है कि अब इनका अलग हो जाना ही ठीक है, वरना बाकी लोग सफर करेंगे, फिर वो बीच में 498 घुसेगा, इससे बेटर ये है कि ये दोनों अलग हो जाए, क्योंकि 498 एक ऐसी चीज है फिर वो परिवार वालों पर भी लगेगा जाए। तो फिर मेरे सामने ये आ जाता है कि चलो इस लड़के को किसी तरह से इसमें से निकालना, तो मैं कहती हूँ ठीक है वाइब मैच नहीं हो रही है तो भाई देख लीजिए कितना किसने दिया था, उस हिसाब से आप कर लीजिए। लेकिन ये जो चीजें आ रही है ना, ये इसीलिए आ रही है कि आप, क्योंकि आपके मल्टीपल पार्टनर्स रह चुके हैं और आप बार बार कंपैरिजन में जा रहे हो, क्या पता इससे बेटर मिल जाए, नहीं वो तो ऐसे करता है, वो तो ऐसे करता था या करती थी, तो अब ये तो ऐसे नहीं कर रही है, वो तो इस ड्रेस में बहुत अच्छी लगती थी, ये तो बहुत ही अजीब लग रही है। तो ये सारी जहां पर भी चीजें आती है ना, ये बहुत ही, आपने बोला ना वो, ये बड़ी इन चीजें फैशनेबल लगता है, मगर ये है नहीं। हमको लौट कर अपने रूट्स की तरफ ही जाना पड़ेगा अगर हमको एक सस्टेनेबल मैरिज चाहिए तो। जैसा कि डॉक्टर साहब ने कहा, वो जो चीज है ना कि एडजस्ट करना बहुत पुरानी चीजें मानी जाने लगी, हम क्यों एडजस्ट करें, लड़कियों को तो ज्यादातर ही बता दिया जाता है क्यों एडजस्ट करें, बट हमको पता है कि एक जो घर होता है ना, चलाने या बिगाड़ने वाली, वो एक स्त्री ही होती है, वही कर सकती है और कोई नहीं, उसके हाथ में ही ये पावर है।
हम्म।
और वही उसी को अगर करप्ट किया जाएगा तो गड़बड़ होगी, मैं हर बार ये बात बोलती हूँ, और वही किया गया है।
हम्म।
और वो हमने बोला, मैंने बोला ना, वो हम आधे आधे हैं, अभी हम पूरे आधुनिक नहीं हुए, हम थोड़ा थोड़ा इधर भी हैं, थोड़ा थोड़ा उधर भी हैं।
जी।
जज साहब भी ऐसे कंफ्यूज हैं, उन्होंने भी वही बात बोली।
<chuckles> वो जो कहते हैं ना कि दो किश्तियों पे पैर रख के चलना तो नदी पार नहीं कर पाते कभी भी। तो इसमें अच्छा, मेरा क्वेश्चन एक और थोड़ा जो अलग है कि जनरली ये जो आपने अभी ज्योति जी आपने कहा कि उन्होंने लड़कियों का दिमाग खराब कर दिया कि तुम क्यों सहोगी, तुम क्यों करोगी, तो वहां पर अभी equality at the face of it तो बड़ी इंटरेस्टिंग लगती है, बड़ी अट्रैक्टिव लगती है, बड़ी अपीलिंग लगती है कि इक्वालिटी तो होनी चाहिए। लेकिन अगर हम प्योरली बायोलॉजिकली देखना शुरू करते हैं तो पुरुष और महिला में बहुत अधिक फंडामेंटल लेवल पे बहुत डिफरेंसेस हैं।
एक पुरुष के लिए एक क्रिया में जाना उसके लिए 10-15 मिनट का काम है और उसके बाद वो अलग हो जाता है। वो एक अंग्रेजी में कहा जाता है sperm is cheap, motherhood is expensive. के जो महिला है उसके लिए वो कम से कम 9 महीने और ज़्यादा तो उसको जितना मर्जी आप स्ट्रेच कर सकते हैं वहाँ तक जाता है। तो क्योंकि दोनों बायोलॉजिकली अलग हैं तो पुरुष को तो फिर भी सूट कर सकता है कि मैं मल्टीपल पार्टनर्स के साथ कर लिया और फिर मैं चला गया, लेकिन महिला को जब वो माइंडसेट दे देते हैं, उसके अंदर इम्प्लांट कर दिया जाता है माइंडसेट, तो उसका परिणाम केवल समाज का डिसइंटीग्रेशन हो सकता है। लेकिन अब दूसरी जो ट्यूनिंग उनकी की जाती है कि समाज के बारे में हम क्यों सोचें, समाज डिसइंटीग्रेशन तो पुराने ज़माने की बात है, हम उसके बारे में बात ही क्यों करें, हम तो अपना सोचेंगे कि वो हम इंडिविजुअल लेवल पे उस ग्रेटिफिकेशन पे आ जाते हैं। लेकिन ऐसा करते समय जो बच्चे हैं, अब हैं तो बच्चे ही, वो लार्जर पिक्चर को नहीं देख पाते और स्पेशली जो लड़कियां हैं वो फिर ना इधर की बचती हैं ना उधर की बचती हैं। और ये मैंने स्पेशली देखा है कैंपसेस में, जब देखेंगे जो लेफ्टिस्ट सर्कल है वहाँ पर इनको बिल्कुल डोरमैट की तरह यूज़ किया जाता है। वो होने को भी तैयार होती है, लेकिन जब वो 5-7 साल बीत जाते हैं तब तक वो इतनी बदनाम हो चुकी होती है सारे सर्कल्स में कि लोगों को पता है यार कि ये कैसी है। तो वो उसके लिए शायद वो जज साहब ने वो जो सेंटेंस बोला वो उसी कॉन्टेक्स्ट में बोला होगा।
हाँ।
तो ये बायोलॉजी को हम इग्नोर करके ऐसा कर सकते हैं क्या राजीव जी? और करेंगे तो कितना डेंजरस होगा?
इसको बायोलॉजिकल लेवल पे डील करने से ये लोग, अपने वामपंथियों की बात की, बड़ा सहज सॉल्यूशन लेकर आए, वो उन्हें बहुत सूट करता है कि ठीक है लड़की अगर प्रेग्नेंट हो जाती है तो हम सिंगल मदरहुड क्यों नहीं कर सकते। तो वो क्या करते हैं कि वे सिंगल मदरहुड को स्पॉन्सर करने लगते हैं और सिंगल मदरहुड को सब्सिडाइज करने लगते हैं। तो मेरी समझ से इसको बायोलॉजिकल डिफरेंसेस पे लाने से समस्या ये है कि वे यह समझाने लग जाते हैं कि मेरी बायोलॉजी मेरी प्रॉब्लम है, हम निपट लेंगे, तुम सिर्फ उसकी सोशियोलॉजी देखो, सॉरी तुम सिर्फ उसकी सोशियोलॉजी देखो, उसको मेंटेनेंस दो, सरकार उसको पैसे दे। सिंगल मदरहुड को सैक्रिफाइस माना जाने लगा। सिंगल मदरहुड को आप कहते हैं कि प्रेगनेंसी एक प्रॉब्लम है, प्रेगनेंसी को एक प्राइड की तरह सिंगल मदरहुड को देखा जाने लगा कि यह एक स्ट्रॉन्ग वुमन है। और आप देखें कि सुष्मिता सेन वगैरह और वो कौन सी है विव रिचर्ड्स की जो थी, नीना गुप्ता।
वो अच्छा वो हाँ।
नीना गुप्ता।
तो इन लोगों ने सिंगल मदरहुड को ग्लोरीफाई कर रखा है और आज से नहीं, एक पीढ़ी से पहले से ग्लोरीफाई कर रखा है। तो जब हम उसके बायोलॉजिकल डिफरेंसेस की बात करते हैं तो वे उसको बहुत आसानी से ट्रिवियलाइज कर लेते हैं कि बायोलॉजिकल डिफरेंस तो हमारी प्रॉब्लम है, आपकी क्या प्रॉब्लम है। इसलिए मैं उसको बायोलॉजिकल डिफरेंसेस पे नहीं ले जाना चाहूँगा।
हम्म।
लेकिन मैं इसको सोशियोलॉजिकल एस्पेक्ट पे रखूंगा कि चाहे अच्छा, यहाँ पर बहुत सारी महिलाओं को मैं देखता हूँ कि उनके लिए सिंगल मदरहुड बड़ा आसान प्रोफेशन है। जितने बच्चे पैदा किए उतने पैसे मिलते हैं सरकार से कि भाई उसके दो सिंगल मदर, दो बच्चों की सिंगल मदर है कि तीन बच्चों की सिंगल मदर है कि चार बच्चों की सिंगल मदर है, तो उसको काम करने की जरूरत ही नहीं होती, सारे बच्चों के लिए उसको सरकार से पैसे मिलते हैं और उसका काम चलता है। तो वामपंथ ने, सोशलिज्म ने इस सॉल्यूशन को बिल्कुल, इस प्रॉब्लम को बिल्कुल दूसरी तरफ उलट दिया है और इसको उससे बड़ी एक प्रॉब्लम में कन्वर्ट कर दिया। उसने इसको इंसेंटिवाइज कर दिया।
हम्म।
यहाँ पर एक साइकोलॉजिकल बात मैं कहूँगा, हम लोग बार-बार सोच रहे हैं कि लड़कों के लिए यह बड़े मजे की बात है, बिल्कुल मजे की बात नहीं है।
हम्म।
हम लोग एक ही पीढ़ी के हैं लगभग, ज्योति जी थोड़ा सा हाफ जनरेशन पीछे हैं।
नहीं नहीं, सेम है, I am 45, same है।
<laughs>
<laughs>
तो हमारी पीढ़ी तक कम से कम ऐसा था कि लड़के रिलेशनशिप टूटने के दर्द को बहुत ज्यादा महसूस करते थे। ठीक है, हमारे समय भी अफेयर चलते थे, लड़के लड़कियों के अफेयर चलते थे, फिर लड़की के माँ बाप लड़की की शादी कहीं और तय कर देते थे, लड़की चुपचाप जाके शादी कर लेती थी और उसका घर चलता रहता था।
अभी भी है, मैंने देखा। <laughs>
और लड़के यहाँ दारू पीने से लेके कविता लिखने से लेके सब कुछ करते थे। तो
कवालियां नहीं, वो क्या शायरी सुनने लग जाते थे फिर।
हाँ, जगजीत सिंह की गजल सुनना,
मेरे साथ अभी भी हैं कुछ लोग जो मैं कभी कभी अपडेट भी करती हूँ कि रात हो गई है, अब इनका शुरू होगा।
<laughs> जी।
तो जगजीत सिंह की गजल सुनना और इसकी जॉन एलिया
गुलाम अली।
गुलाम अली।
के शेर पढ़ना, अब ये सब होता था। तो ऐसा नहीं है, हम लोग इसको दिखाना चाहते हैं कि लड़कों के लिए बड़े मजे की बात है, लड़कों के लिए बड़े मजे की बात हमारे समय तक तो नहीं थी।
अभी भी नहीं है, ज्योति जी कह तो रही हैं अभी भी नहीं है।
हाँ, अभी भी नहीं है। मतलब मैं कभी भी, मैं मजाक इसलिए उड़ाती हूँ ताकि वो थोड़ा चिल्ड आउट हो जाए, क्योंकि मैंने पर्सनल काउंसलिंग करी है तो मुझे पता रहता है कि एक्चुअली अंदर से कितने आहत हैं ये लोग और कितने ज्यादा दुखी हैं, और इसका कोई सॉल्यूशन मैं दे नहीं सकती हूँ। मैं ज्यादातर सरकास्टिकली बोलती हूँ कि अब रात हो गई है और अब फिर अभी बोतल खुलेगी और फिर अभी शायरियां निकलेंगी, देखिए अभी देखते रहे। तो समटाइम्स मैं उन लोगों के स्क्रीनशॉट भी लेती हूँ कि देखिए मेरे को सही साबित कर दिया। पर हाँ, लड़कों के लिए मजे की बात है। अच्छा, लड़कियों के लिए भी मुझे तो नहीं लगता है कि मजे की बात होती होगी, भाई जहां करना चाह रही थी वहां नहीं हुई। तो जब हम बहुत साल बाद मिले तो उनके मन में ये टेंशन थी कि कहीं मैं पूछ ना लूं, तो मुझे भी इतनी तमीज तो है कि मैं नहीं पूछूंगी, पर ये तकलीफ की बात होती है दोनों के लिए। हाँ, लड़कियां थोड़ी बिजी हो जाती हैं अपने नए घर में और सब में, तो लड़के वहीं के वहीं छूट जाते हैं और वो दो उसमें पैर रख के चलते हैं, और फिर वो जो डबल जो चलता है वो चलता ही रहता है। वो तो मैंने बताया है कि लोग कंपैरिजन करते हैं कि ये होता तो क्या होता, तुम होती तो कैसा होता वाला, <laughs> तो वो चलता रहता है उन लोगों का। तो खुशी की बात तो नहीं है किसी के लिए भी।
हाँ, वो एक ना एक डायलॉग था एक अनिल कपूर का कि आशिक से सुस्त जानवर मैंने आज तक नहीं देखा। तो
<laughs>
मैंने उसे चेंज किया था, पिटे हुए आशिक से सुस्त जानवर कोई नहीं होता। तो एनीवे, लाइक मतलब जोक्स अपार्ट, अगर हम पूरे टॉपिक पे आते हैं कि ये जो लिव इन रिलेशन है।
जी, और जानते हैं क्या, इसमें मैंने बहुत सारा कुछ ये भी देखा, आज भी जिस केस के बारे में
जी,
थोड़ा सा कट के आवाज आ रही है, जहां जो live-in relationship में भी ना बहुत सारे केसेस ऐसे हैं जहाँ पे लड़का मुस्लिम है और लड़की हिंदू है।
ओके।
आज भी जहां मैं जिस मर्डर की बात कर रही हूँ वो लड़का मुस्लिम था और ये लड़की, ऐसा भी हम नहीं कह सकते कि बहुत छोटी थी, 24-25 साल की है, तो दिमाग तो था सोचने के लिए कि क्या करना चाहिए। तो ये डिस्टर्बिंग, बहुत सारी लड़कियां ऐसी भी हैं जो मैरिड हैं, दो बच्चे हैं, उनको भी छोड़ के भाग रही हैं। तो हमें ये एस्पेक्ट भी देखना पड़ेगा कि क्या वो वाला तबका लिव-इन रिलेशनशिप्स ठीक है, सब कुछ है, इस बात का फायदा तो नहीं उठा रहा है, हमको ये भी देखना पड़ेगा।
वो जो मैंने वैसे तो मेरे पास एनेक्डोटल एविडेंस ही है, डेटा मैंने इकट्ठा नहीं किया, लेकिन जो दिखाई दे रहा है उसमें एक बहुत हाई परसेंटेज ऐसी है।
यस, यस,
इनफैक्ट ये जिस जजमेंट की हम बात करें इसमें भी जो लड़का है वो मुसलमान है और लड़की हिंदू।
मुस्लिम है।
हाँ, तो ये फैक्टर
मैं एक्चुअली ये पॉइंट आउट करना चाह रही थी, मैंने भी ऐसा देखा है। और आपने श्रद्धा और आफ्ताब का केस तो इतना ज्यादा पॉपुलर हो गया है कि सभी लोग जानते हैं। ज्यादातर ये जो है ना, आप देखिएगा कि ये उसी तबके से आता है कि हाँ, मतलब उनका दबा हुआ सपोर्ट रहता है वामपंथियों के साथ। हमारे देश में ऐसा है कि वो वामपंथियों के साथ खड़े हैं, बाकी देशों में ऐसा नहीं है। तो वहां से आता है सपोर्ट कि आप कौन होते हैं ये बात करने वाले, ये तो बहुत ही रिग्रेसिव जजमेंट है। ये बात उस दिन कोई तो थी शबनम करके जो है ट्विटर पे जो बात ये बोल रही थी कि
इंदिरा जयसिंह ने इसके अगेंस्ट बोला है, इंदिरा जयसिंह।
उन्होंने भी बोला बहुत रिग्रेसिव है। हाँ, तो ये लोग तब चुप हो जाती हैं जब कोई लड़की ऐसे मिलती है या फिर ये मर्डर्स हो जाते हैं, तो वहां पर ये लोग चुप हो जाती हैं। तो आपको देखना पड़ेगा कि क्या ये तबका इस बात का खुला फायदा उठा रहा है कि चलो लिव-इन में रह सकते हैं, लड़कियों के दिमाग में ये भरो कि अरे तुम्हें तो बड़ा तकलीफ दिया जा रहा है। क्योंकि अभी 5 दिन पहले की मैं बात बता रही हूँ, एक लड़की थी जो, जैसे अगर वो हम लोगों से मिल ली तो हम फिर भी समझा देंगे कि भाई आप झगड़ा मत करो, यहाँ तक मत बढ़ाओ, बैठकर बात कर लो। जैसे ये लोग किसी लॉयर के पास जाती हैं और वो दूसरे मजहब का लॉयर था, ठीक है, उसने बोला अरे ये तो बड़ी तकलीफ की बात है, आप क्यों कर रही हैं उसके साथ, हाँ और आप हमारे साथ। और वो लॉयर ने ही पूरा सब पिटीशन तैयार किया, शायद इसको पता भी नहीं होगा कि मैं क्रिमिनल केस फाइल कर रही हूँ अपने हस्बैंड पे। इन लोगों को ये भी नहीं पता होता कि ये सिविल केस फाइल कर रही हूँ कि मैं क्रिमिनल केस फाइल कर रही हूँ। उसने फाइल करवा दिया, ये मैडम उसके साथ रहने लग गई जाके, और फिर आगे पूरा तमाशा हुआ उसमें, तो समझ में आ गया था कि ये कहाँ जा रहा है। तो जो ये समझाया जा रहा है ना, बहुत आराम से रह सकती हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लड़कियों को हक है अपने बारे में ये सब सोचने का, ये सचमुच में मूर्ख लड़कियां हैं, क्योंकि ये इसका लॉन्ग टर्म इफेक्ट नहीं देख रही हैं। आज भी मैं एक लड़की को देख रहे थे जिसने पूरा वीडियो पोस्ट किया है कि 29 single and happy, no children, आराम से 10 बजे सो के उठो, ये जो रोजी पिक्चर दिखा रही है। मैंने बोला, मैंने कहा तुम 35 हो जाना, then you talk to me, फिर हम बात करेंगे बैठ कर कि अभी तुम ये, और अभी भी तुम कहीं तकिए में मुंह छुपा कर रो रही होगी, मगर वो वाला वीडियो तुम पोस्ट नहीं करोगे, तुम ये बेवकूफ बनाने वाला वीडियो पोस्ट करोगे। क्योंकि अगर विवाह नाम की एक संस्था बनाई गई थी तो उसके पीछे बहुत कारण थे और बहुत सोचा गया होगा, पुराने ऋषियों ने बैठ के, मुनियों ने बैठकर सोचा होगा कि क्या किया जाए कि समाज एक ढर्रे पर चलता रहे। मैं बिल्कुल नहीं कह रही हूँ कि खराब है, मैं अभी भी नहीं कह रही हूँ, I am with the youth जो लोग सुन रहे हैं, आप रहिए, लेकिन उसमें टर्म्स एंड कंडीशंस कोर्ट को डिसाइड करने चाहिए। और ये फॉल्स प्रॉमिस ऑफ मैरिज पर जो रेप फाइल हो रहा है वो खत्म कर दीजिए, सेफ कर दीजिए लड़के लड़कियों को, लड़कियां भी ऐसे मूर्ख ना बने, उनके भी राइट सेफ कर दीजिए, उसके बाद आप करिए, आप कुछ कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि यूथ कहेगा फिर रिग्रेसिव बातें कर रहे हैं आप लोग यहाँ पर बैठकर।
नहीं, प्रॉब्लम तो होगी ही, प्रॉब्लम उसके बावजूद होगी। तो हमारा काम, हम पेरेंट्स हैं, अब हम एडल्ट बच्चों के पेरेंट्स हैं।
बता दिया। हाँ हाँ,
तो हमारा काम है उनको यह बताना कि ऐसा नहीं है कि प्रॉब्लम नहीं है, उसके बावजूद प्रॉब्लम होगी और जो प्रॉब्लम्स होंगी वो मैसिव स्केल की प्रॉब्लम होगी। उसका सबसे अच्छा सॉल्यूशन तो यही हो सकता है कि हम उन्हें अच्छे रोल मॉडल पेरेंट्स बनकर दिखाएं। अच्छे रोल मॉडल पेरेंट्स जहाँ हस्बैंड वाइफ की कॉम्पैटिबिलिटी उन्हें दिखाई दे। ऐसा नहीं हो उन्हें ऐसा ना लगे कि ये खुद तो माँ-बाप कुत्ते बिल्ली की तरह लड़ते रहते हैं, हमें कहते हैं कि ऐसे शादी करो, हम आपके जैसा जिएँगे क्या? तो ये उनका सबसे बड़ा आर्गुमेंट होता है और उनको जिस बात से भड़काया जाता है, वो हमारे जनरेशन की नेगेटिव की फैमिली की नेगेटिव पार्ट। तो हमें उनको अच्छा रोल मॉडल बन के देना पड़ेगा। यह ज़रूरी है और यह तभी हम यह बता पाएँगे कि बेटा जिस रास्ते पे जा रहे हो, वहाँ बहुत पेनफुल है और लीगल प्रॉब्लम तो छोड़ो, साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम, अगली जनरेशन, तुम्हारे अगली जनरेशन के लिए प्रॉब्लम मैसिव है। इसलिए इस तरह से किसी रिलेशनशिप को अप्रोच मत करो कि मजे ले लेते हैं और बाद की बाद में देखेंगे।
Correct,
Nothing, there is no such thing as a free lunch, हर चीज़ की प्राइस पे करनी पड़ती है।
बिल्कुल, किसी भी तरह का आप मनोरंजन कर रहे हैं उसका आपको प्राइस देना पड़ेगा।
तो अब फिर इसमें प्रश्न ये उठता है कि ये जो सारा सिस्टम है लिव-इन रिलेशन का, इसमें फायदा लड़के को ज़्यादा है या लड़की को ज़्यादा है? अगर हम इस तरह से चलें तो इसका क्या आंसर देंगे हम?
दोनों का नुकसान है सर।
दोनों का नुकसान, भारी नुकसान।
दोनों का नुकसान है तो
भारतीय कॉन्टेक्स्ट में दोनों का नुकसान।
ओके। पर
हाँ, अगर आपको उसके फ़ायदे समझने हैं, तो हम उसको सोसाइटी में एक कंट्रोल्ड चेंज के माध्यम से, जो कि चेंज आ रहा है, आज के दिन में ऐसा नहीं है कि लड़का जिस लड़की से शादी करता है उसके बारे में कुछ नहीं जानता, उससे कभी भेंट नहीं हुई, उसकी फ़ोटो दिखा दी गई, वो ऐसा आज भी नहीं होता।
नहीं होता।
तो आप उनको हम अपने घर में अगली पीढ़ी, हमारी अगली पीढ़ी पूरी जवान हो गई है। सारे बच्चे, तो हम उनको यही कहते हैं कि बेटा तुम लोग ना 6 महीना साल भर डेटिंग ही कर लो।
हाँ।
हम्म।
जैसे डेट किया जाता है, डेट कर लो, व्हाट्सएप है आज के दिन में। <chuckles> हम लोगों के समय तो चिट्ठी लिख के भेजनी पड़ती थी। 5 दिन बाद पहुँचती थी, वो भी पोस्टमैन खोल के पढ़ लेता था।
<chuckles>
<laughs>
<chuckles>
<laughs> हम्म। <chuckles>
आज के दिन में तुम्हारे पास व्हाट्सएप है, तुम लोग मिल सकते हो, बात कर सकते हो, तो take your time, don't rush into marriage. हमने तुम्हें इंट्रोड्यूस करा दिया, don't rush into take your time, then you decide and then you start life. लेकिन ये जो साथ में रहकर आपने initial few months of marriage के पूरे रोमांस को, पूरे एक्साइटमेंट को खत्म कर दिया और फिर आप मैरिज शुरू कर रहे हैं, तो marriage starts looking like a very stale and very boring thing.
हम्म।
Then
hmm.
कहीं कहीं बच्चे भी शामिल होते हैं ना वेस्ट में,
marriage is responsibility.
हम्म।
कहीं कहीं बच्चे भी शामिल होते हैं वेस्ट में। मुझे हार्दिक पांड्या की शादी याद आ गई, क्रिकेटर,
क्या है उसमें, क्या था?
उसमें बच्चा साथ में था, बच्चा था ना उसका पहले, हार्दिक पांड्या जो क्रिकेटर है।
किसका? अच्छा, मुझे नहीं पता।
<laughs> नीरज, <laughs> मैं क्रिकेट नहीं देखती लेकिन सबकी जीवन के बारे में मुझे पता है।
तो शादी का मतलब झंझट है, हम लोगों को शादी का मतलब झंझट लगता है।
नहीं, मैं फायदे की जहां तक बात हो रही थी, तो अगर फायदा, अगर आप ऐसे सोच के चल रहे हैं कि मॉनेटरी फायदा, तो जब रेप के केस फाइल होते हैं तो लड़की को कुछ 8-10 लाख मिल जाते होंगे शायद, जो सेटलमेंट करके मिलते हैं, ठीक है, जेल भेज के। अगर आप उसको फायदा मानती हैं, जैसे कि बहुत सारी स्त्रियों को लगता है पैसा कमा लिया बस बहुत बड़ी बात हो गई, जैसा कि अभी वेस्ट में चल रहा है, चाइल्ड सपोर्ट मिलता है, स्टेट से सपोर्ट मिलता है, तो अगर आप वैसा मान रही हैं तो बहुत फायदा है फिर। लेकिन अगर आपको लगता है कि हाँ आपके जीवन का पर्पस कुछ और है, तो फायदा दोनों में से किसी को भी नहीं होता है। यहाँ ये हो सकता है कि हाँ लड़की जोर डाल के लड़के से शादी कर ले या कुछ पैसे निकलवा ले, यदि स्त्रियां उसको फायदा मान रही हैं तो, क्योंकि बहुत सारी लड़कियां उसको फायदा मान रही हैं, तो अगर आप उसको फायदा मान रही हैं तो बहुत फायदा है लड़कियों को।
वैसे देखा जाए तो दोनों को ही कोई फायदा मेरे हिसाब से बिल्कुल भी नहीं है। और जिनके अनफॉर्चुनेटली पार्टनर्स नहीं रहते और उनको दूसरा शादी करनी पड़ती है या दूसरे पार्टनर्स ढूंढने पड़ते हैं, कभी उनसे उनका दुख सुनिए बैठकर, तब पता चलेगा कि कभी मजबूरी में उनको दूसरा पार्टनर करना पड़ा या कोई और बात थी, तब पता चलता है। लेकिन हाँ, फायदा अगर फायदे और उसके हिसाब से सोच रहे हैं तो हाँ, लड़कियों को मॉनेटरी फायदा कभी कभार किसी किसी केस में भारी हो जाता है। और उसमें फिर मैं, क्योंकि बहुत लोग सुन रहे हैं तो मैं बताऊंगी कि भ्रष्टाचार बहुत सारा शामिल होता है, वकील भी शामिल होता है, पुलिस वाले भी शामिल होते हैं, जो पाटा वाटी करते हैं कि इतने तुम रख लो, इतने तुम रख लो, तो ये सब भी खेल चलता है। यदि आप इस खेल को फायदा माने तो हाँ, लड़की की साइड को थोड़ा बहुत फायदा हो जाता है किसी किसी केस में, बाकी नुकसान दोनों का है।
That means
और एक ऐसे लड़के से शादी करना जो आपसे शादी नहीं करना चाहता, इसको फ़ायदा कौन देगा?
मेरे समझ में नहीं, हाँ मुझे समझ में नहीं आता ऐसे लोग कैसे रहते हैं, जोर लगा के जो शादी करवा लेते हैं, वो जैसे अपन यहाँ पकड़ा हुआ विवाह होता है ना, उस तरह का विवाह मुझे नहीं समझ में आता कि उसमें कोई कैसे सुखी रह लेता है, खुश रह लेता है।
इसको कौन फ़ायदा लेगा?
लेकिन संभवतः हम लोगों का जीवन का तरीका अलग है और उन लोगों का समझने का और सोचने का तरीका अलग हो चुका है।
ओके. तो ज्योति जी आप ये कह रही हैं कि अगर कोई लड़की मॉरली करप्ट है, उसको पैसा ही उसका सक्सेस का पैरामीटर है, तो उसके लिए लिव-इन फायदे का सौदा है, लेकिन लड़के का हर स्थिति में घाटे का सौदा है।
हाँ बिल्कुल। हाँ
आप तो अच्छा, ओके।
देखिए, मैं इसमें एक और पॉइंट बताती हूँ कि कहीं कहीं <laughs> कहीं पर लिव-इन पार्टनर का कत्ल जहाँ पे हो रहा है ना, वहाँ लड़की को हमेशा ये पॉइंट मिल जाता है कि वो बहुत मारता था, पीटता था इसको, बहुत अत्याचार करता था, इसलिए इसने मार दिया, मतलब कुछ भी हो। और जहां पर लड़की अगर ऐसा हो जाए कि कुछ डिस्प्यूट में फिट ऑफ रेज में लड़के ने मार दिया, तो फिर वो बहुत बुरा फंसेगा, मतलब समाज की तरफ से भी होगा और कानून तो उसको देगा ही देगा सजा जो भी देगा। तो फायदा उस हिसाब से अगर सोचा जाए तो भी लड़की की साइड का फायदा है कि उसको कुछ फायदा तो मिल ही जाएगा कि अरे ठीक है, इसने सेल्फ डिफेंस में मारा होगा। तो अगर आप वैसे सोच के चले, लड़कों का बहुत नुकसान है।
तो अब राजीव जी, जिसे मैकटाओ कहते हैं, men go their own way, क्या ये उसी को प्रमोट किया जा रहा है direct, consciously, unconsciously, deliberately?
देखिए, परिवार को तोड़ने के जितने रास्ते हैं, ये सारे इस्तेमाल किए जा रहे हैं।
सही बात।
परिवार को तोड़ने से सबसे बड़ा फ़ायदा किसका है? परिवार को तोड़ने से सबसे बड़ा फ़ायदा उस व्यवस्था का है जो चाहती है कि लोग स्टेट पर डिपेंड हों। लोग वामपंथ की लेजिटिमेसी ही इस बात से आती है कि आप समाज के बजाय, परिवार के बजाय सत्ता पर डिपेंडेंट हो। यहीं से यह लेफ्ट की लेजिटिमेसी का सेंट्रल पॉइंट है। इसलिए सारे लिटरेचर और सारे लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजी, सारे लेफ्टिस्ट के सेंटर में शत्रु जो है वो परिवार।
हम्म।
तो men go their own way के रास्ते से परिवार तोड़े, या फेमिनिज्म के रास्ते से परिवार तोड़े, या LGBTQ के रास्ते से परिवार तोड़े, जिस भी रास्ते से आप सेंटर ऑफ डिसीजन मेकिंग परिवार की बजाय स्टेट को बनाने का सोचते हैं। और यह जो कोर्ट्स के जजमेंट आ रहे हैं, कोर्ट के जजमेंट इस पर आना अपने आप में विचित्र एक सोशल फेल्योर की अवस्था है। समाज का काम, सरकार का काम, कानून का काम समाज को चलाना नहीं है।
हम्म।
कानून का काम समाज के लिए नियम बनाना, अगर कानून को बनाना पड़े तो यह अपने आप में बहुत दुखद बात है। तो हमें इस पूरे डिस्कशन के सेंटर में viability of the institution of family को रखना पड़ेगा।
हम्म। जी, ज्योति जी कुछ कह रही हैं। जी ज्योति जी।
हाँ, मैं आज ही एक रिपोर्ट पढ़ रही थी कि जिसमें ये सिंगल पेरेंट, सिंगल मदर का जो कंसेप्ट है, जो ये लोग बहुत ही लिखते हैं और आजकल मैं इंस्टाग्राम में भी देखती हूँ कि girls can do whatever they want. बच्चे को बड़े करने में जो जेंडर डिस्फोरिया आ रहा है ना, आप जो बोल रहे थे, जो उन्होंने बोला कि gender is a social construct, ये सबसे बड़ा इन्हीं सिंगल मदर्स के बच्चों में है प्रॉब्लम।
हम्म।
यही लोग बाद में जेंडर को लेके कंफ्यूज होते हैं, जहां पर फादर का साया नहीं है इनके ऊपर। तो इनमें से जो बच्चे जब लिव-इन में पैदा हो रहे हैं उनमें और ज्यादा प्रॉब्लम्स आपको दिखाई देंगी। वो ड्रग एडिक्ट हैं, वो क्राइम की तरफ जाएंगे, वो घर से भागने का उनका रहेगा। और वो जो भी आजकल जो फैशनेबल बीमारियां चल रही है ना, फैशनेबल इसलिए कि आधे से ज्यादा तो वो फैशन में ही कह रहे हैं कि मुझे एंजाइटी हो रही है, डिप्रेशन हो रहा है, सिजोफ्रेनिया है, ये सब जो जितने भी डिसऑर्डर्स हैं जो अभी तक हम वेस्टर्न वर्ल्ड में स्पेसिफिकली यूएस में जो हम देख रहे हैं ना, वो एग्जैक्टली वही कॉपी हो रहा है। और वैसा ही आप देख, यहाँ पर कोई रिपोर्ट नहीं आई है, बट मैं आपको अपने ऑब्जर्वेशन से और जिस तरह से मैं देख रही हूँ मैं आपको बता सकती हूँ कि इन्हीं लोगों में ये प्रॉब्लम्स भी ज्यादा हैं। तो हमें देखना पड़ेगा कि परिवार जो संस्था है क्या वो सिर्फ महिला से बनती है और यहाँ पुरुष की एकदम आवश्यकता नहीं है? नहीं है तो भाई साफ साफ बता दीजिए, फिर उस तरह से गाइडलाइन दीजिए कि भाई आपकी तो जरूरत ही नहीं है, अब आप छोड़ दीजिए सब, आपकी कोई जिम्मेदारी नहीं। पैसे कमाने और उन सबका काम आपने आदमी को दे रखा है, यानी वो सिर्फ बैल है जो प्रोवाइड करवाता रहेगा और कुछ उसका कुछ और काम नहीं है। तो ये जो है ना, एक जो परिवार जो हम बचाने की बार बार बात कर रहे हैं, हमको ये भी डिसाइड करना पड़ेगा कि परिवार में पुरुष की स्थिति अब क्या होगी, स्त्री की स्थिति हमने बहुत अच्छी तरह से बार बार इतना ज्यादा कहा जाता है उसके बारे में, हमें ये डिसाइड करना बहुत जरूरी है। फादर का रोल स्पेसिफिकली बच्चे को बड़े करने में इम्पोर्टेंट है, ये बात कोर्ट्स को कहनी बहुत ज्यादा जरूरी हो गई है, क्योंकि वो एक जो स्थिति है ना, जो आप एमजी टाउ की बात कर रहे थे, वो सही बात है कि वो इस तरह के किसी भी मूवमेंट को ऐसे वाले जजमेंट्स बढ़ावा देते हैं, उनको लगता है फिर शादी करके अब फायदा ही क्या, जो बार बार लोग कहते हैं कि एक ऐसी स्थिति बन रही है, वो एक और गड़बड़ स्थिति होगी स्पेशली हिंदू समाज के लिए, ये मैं कहना चाहूंगी।
मैं यही कहना चाह रहा था उस समय कि जैसे मान लीजिए मैं आज 24-25 साल का लड़का हूँ, वेल टू do हूँ। अब मेरे पास ऑप्शंस क्या हैं? लिव-इन में रहना चाहता हूँ तो उसमें सारे नुकसान मुझे, मतलब शादी करता हूँ तो लगता है यार मेरी एक कमिटमेंट हो जाएगी, मैं अभी कमिटमेंट के लिए तैयार नहीं हूँ, पता नहीं लड़की कैसी निकलेगी, तो मैं लिव-इन में रहने की कोशिश करता हूँ। दोनों केसेस में मेरे खिलाफ कानून जाता है कि अगर लड़की ज़रा सी भी खराब निकल आई तो मेरी वाट लगा देगी, जीवन भर के लिए वाट लगा देगी, क्योंकि कोर्ट ने बोल देना इसको एलिमनी देनी है तुम लोगों को, राइट। तो उस केस में MGTOW seems a better way कि मैं थोड़े पैसे खर्च करके कहीं पर जहां पर प्रोफेशनल सर्विसेज मिलते हैं वहां चला जाऊंगा। तो that means deliberately एक ऐसा सिस्टम बनाया जा रहा है जो मैकटाओ को प्रमोट कर रहा है कि क्यों मैं फंसूं पचड़े में, मैं ऐसे ही ठीक हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल वही वही बात है। वो किसी भी ऐसे आंदोलन को बढ़ावा, आंदोलन या कह दीजिए जो सोशल चेंज है उसको बढ़ावा दे रहा है, जहां पर विवाह ना हो लेकिन बाकी सब कुछ। जो आप कह रहे हैं कि प्रोफेशनल सर्विसेज, तो हमारे यहाँ तो प्रोस्टिट्यूशन भी लीगल नहीं है, तो उनको दूसरी तरफ जाना पड़ता है। मैं अभी कुछ देख रही थी, कुछ वीडियोस पोस्ट हुए थे जहां पर महिलाएं जो है जिगोलोस का आनंद ले रही थी और ये सब भी चल रहा था। तो मैंने सोचा हाँ मतलब आ गया है अब खुला खुला। पहले तो हम सुनते थे कि हाँ ऐसा है, और अभी खुला हो गया। तो ये सब उन्हीं चीजों को बढ़ावा देने की बात है। हालांकि वो क्लोज सर्किट्स में होती थी चीजें, अब खुले में होने लगी हैं और ज्यादा बढ़ेंगी। पुरुष भी ऐसा करना शुरू कर, हमें पता ही है कि दबे छुपे सब कुछ होता है, भले ही वो इलीगल हो यहाँ पर। तो क्या हम उन चीजों को बढ़ावा दे रहे हैं? और अगर नहीं दे रहे हैं तो क्या ये सेक्सुअल क्राइम्स नहीं बढ़ेंगे? हमें एक तरफ ये भी सोचना चाहिए। मान लीजिए ये इलीगल है, कोई पुरुष ऐसा भी है जो इन चीजों में नहीं पड़ना चाहता, वो एक ऐसे घर से आया है जो बहुत ही संस्कारी है, जहां पर ये सब नो नो था, तो उसका अपना जमीर भी गवाही नहीं करता है, तो अभी वो क्या करेगा? क्या वो सेक्सुअल क्राइम्स की तरफ नहीं जाता? और जब हम सेक्सुअल क्राइम्स की बात करते हैं तो सबसे वल्नरेबल जो हैं वो हैं बच्चे, चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की हो। तो क्या हम उनके लिए खतरा पैदा करना है? ये एक चीज है लिव-इन, और उससे बहुत सारी चीजें निकलेंगी यदि इस पर एक मंथन किया जाए बैठकर। और मैं चाहती हूँ कि पार्लियामेंट जो है वो बैठकर कभी इन बातों पर विचार करे, कितना सही कितना गलत, और कुछ गाइडलाइंस आनी चाहिए, क्योंकि बहुत गलत हो रहा है।
मैं यही कहने वाला था, अगला स्टेप मेरा यही था कि पहले जो हम जिस सोशल स्ट्रक्चर में रहते रहे हैं, जो सिस्टम बना, वो हम बोलते हैं कि ब्राह्मणों ने बनाया या ऋषियों ने बनाया।
हाँ।
जैसे ही आप ब्राह्मण बोलते हैं, एक इस तरह का वर्ग उठ के खड़ा हो जाता है कि यार ये तो ब्राह्मणवादी बात कर रहे हो, मनुवादी बात कर रहे हो। लेकिन हम ये जानते हैं कि वो सिस्टम बड़ा एंड्योरिंग था और एक बहुत लंबे समय तक चला, और जिसने भी वो सिस्टम बनाया था उनको नाम हम कुछ भी दे लें, लेकिन उन्होंने कुछ सोच समझ के एक स्ट्रक्चर डिजाइन किया जो हजारों वर्षों तक चला।
अब कुछ ऐसे लोग हैं जो उस स्ट्रक्चर को तोड़ना चाहते हैं क्योंकि वो पावर को अप्रोप्रिएट करना चाहते हैं। लेकिन आज की स्टेज में, आज के समाज में ये रोल किसका है? आपने बोला कि पार्लियामेंट में डिसाइड होना चाहिए। हम जानते हैं कि पार्लियामेंट में जो लोग बैठे हैं उनका लेवल कैसा है, उनकी सोशल कमिटमेंट कैसी है। वो जो सबसे अच्छा भी जिसे हम देखते हैं वो भी 5 साल के बियॉन्ड देख ही नहीं सकता। उसका सारा फोकस अगला इलेक्शन जीतने में है कि आज तो मैं बैठ गया हूँ, अब मुझे अगले इलेक्शन की स्ट्रेटजी बनानी है। वो इतना लॉन्ग टर्म सोचने वाला पार्लियामेंटेरियन मुझे तो कोई नहीं, एक योगी जैसा कोई एक आधा विरला होगा ऐसा जो अलाइव होगा इस चीज़ के लिए, जो सोच सकता है। लेकिन अदरवाइज अब ये जो वैक्यूम है ये कैसे पूरा किया जाए? क्योंकि एक तरफ कोर्ट्स हैं जिसमें जो जज जो है उसके विम्स एंड फैंसीज पे है कि वो जो निर्णय दे देगा वो एक तरह का प्रेसिडेंट बन सकता है, वो ठीक भी हो सकता है, वो गलत भी हो सकता है। पार्लियामेंटेरियन को क्या हम इतना बुद्धिमान आज की डेट में समझते हैं कि वो हमारे भले का एक ऐसा समाज को बचाने का नियम लेके आएगा कि समाज बच सके, ऐसा ढांचा वो देगा? क्योंकि जो एम्पिरिकल एविडेंस है वो तो इसके ठीक विपरीत जाता है। तो ऐसी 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 स्थिति में ये काम करेगा कौन?
मैं एक बात कहना चाहूंगा इसमें
हाँ।
जी।
कि मैरिज नाम का इंस्टीट्यूशन दुनिया के हर समाज में है। यह नेचुरली इवॉल्व्ड सिचुएशन है। इसके अलावा और कोई व्यवस्था हो ही नहीं सकती थी। और मैरिज नाम की संस्था पता नहीं कितने हजार साल पुरानी है। मतलब किसी भी एस्टैब्लिश्ड सिविलाइजेशन से ज्यादा पुराना चीज है मैरिज। तो ऐसा नहीं है कि समाज बना और सिविलाइजेशन डेवलप हुआ और उसके बाद किसी ने यह व्यवस्था दी कि चलो तुम लोग शादी करोगे और परिवार में रहोगे। मैं तो कहता हूँ कि परिवार इतनी फंडामेंटल व्यवस्था है कि उसके बिना सिविलाइजेशन बनी ही नहीं। इसलिए किसी का कहना कि यह ऋषियों ने बनाया ब्राह्मणवादी व्यवस्था है, बकवास बात है, क्योंकि यही अफ्रीका में भी है, यही अमेरिका में भी है, यही माओरीज में भी है, यही एबोरिजिन्स में भी है। तो ह्यूमन सिविलाइजेशन का और दुनिया के हर कोने में लोग इसी निष्कर्ष पर पहुंचे हैं कि बच्चों को बड़ा करने के लिए, अगली पीढ़ी को पालने के लिए सबसे अच्छा इंस्टीट्यूशन फैमिली ही है। तो यह बात इतनी बार इतने अलग-अलग सेंटर्स से निकल कर आई है कि इसको किसी अलग वैलिडेशन की आवश्यकता नहीं। दूसरी जो बात है कि इस पर गाइडलाइन पार्लियामेंट बनाएगी या एक्सपर्ट्स बनाएंगे, मैं मूल रूप से इस तरह के विचार का समर्थन नहीं करता, क्योंकि एक व्यक्ति की सोच कितनी भी इवॉल्व हो, कितनी भी वेल इन्फॉर्म्ड हो, पूरे समाज की कलेक्टिव सोच से बड़ी नहीं हो सकती। तो समाज हमें जो कंट्रीब्यूट करना है वह सोच, वह कलेक्टिव सोशल इवोल्यूशन को कंट्रीब्यूट के प्रोसेस को कंट्रीब्यूट करना है। हमें उसमें बच्चों को इन्वॉल्व करना बहुत जरूरी है। हम गाइडलाइन बना के दे देंगे और बच्चे नहीं मानेंगे तो हम उनसे जबरदस्ती नहीं मनवा लेंगे। तो जो पार्लियामेंटेरियन है 70 साल का, वो एक 22 साल के लड़के के लिए एक व्यवस्था देगा जो 22 साल के उस लड़के और 19 साल की उस लड़की को स्वीकार्य होगी, यह इसकी कोई गारंटी नहीं। और समाज जो है फ्यूचर को बिलोंग करता है, अगली पीढ़ी जैसा चाहेगी समाज वैसा ही बनेगा। तो हमें अगली पीढ़ी को कॉरबोरेट करना ही पड़ेगा इस पूरे डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में। हम एक ऐसी व्यवस्था नहीं बना सकते जो हम ऊपर से बना के उनको दे दें और उनको फोर्स करें कि बेटा तुमको माननी है।
हम्म।
ठीक है, वो सब कुछ ठीक है। तो फिर ये लड़के जो जेल जा रहे हैं बिना बात के, ये कैसे बचेंगे? इन पर रोक कैसे लगेगी? इनको कौन रोकेगा? ना कानून मंत्री के हाथ में अगर ये बात है, सिर्फ कोर्ट्स भेजते रहेंगे तो फिर हमारे पास कुछ, इसका मतलब मैं ये मानकर चलूं कि कोई ऐसी व्यवस्था ही नहीं है जो इनको सेफ रख सके कि भाई ये लोग बिना बात के जेल ना जाए। कंसेंटेड सेक्स था, दोनों लोग शामिल थे उसमें, इसलिए मैंने पार्लियामेंट की बात की कि ये गाइडलाइन जरूर आनी चाहिए।
जी, इस पूरे मैटर में जो सबसे गलत बात है वह लॉ के माध्यम से इंट्रोड्यूस की गई। इतने खराब लॉज बनाए गए हैं जिसकी वजह से ये बच्चे जेल जा रहे हैं। इनहेरेंटली कि वे लिव-इन में रह रहे हैं इसलिए जेल जा रहे हैं, ऐसा नहीं मैं लिव-इन का समर्थन कर रहा हूँ, पर मैं कह रहा हूँ कि वे लिव-इन में रह रहे हैं इसलिए जेल जा रहे हैं, नहीं, वे जेल इसलिए जा रहे हैं क्योंकि इतने खराब, इतने अनजस्ट, जो नेचुरल जस्टिस के नेचुरल सिद्धांतों के विरुद्ध कानून बनाए गए हैं, वे किसने बनाए हैं? उन्हीं बुद्धिमान लोगों ने बनाए हैं जिन पे विश्वास करके, जिनकी बुद्धिमत्ता पे विश्वास करके हमने उनको यह काम इंट्रस्ट किया था। भाई आप एक नियम बना दो, उन्होंने लीजिए ऐसा नियम बना दिया।
हम्म। जी।
आईपीसी 375 जितने भी लोग अभी देख रहे हैं वो आप जरूर पढ़िएगा, तो आपको पता चलेगा कि मैं किस चीज की बात कर रही हूँ। कि वो जो कंसेंट उन्होंने बोला ना कि लड़की का कंसेंट नहीं था, वहीं पे सारी प्रॉब्लम है जो मैं आपको जड़ बता रही हूँ, जिस पर जरूर पार्लियामेंट को बात करनी चाहिए।
जी, यहाँ
और आप लोगों को, जो लोग हमें देख रहे हैं, उनको डिमांड करना चाहिए अपने अपने, जब वो वोट मांगने आएंगे ना तो उनसे जरूर कहिए कि सर इस पे जरूर बात करिए, क्योंकि लिव-इन कैसे रोकना है क्या नहीं रोकना है, मैं मानती हूँ वो हमारे हाथ में है। हम समाज में लोग बैठ करके अपने बच्चों से बात कर सकते हैं, या जिनके यहाँ ऐसी कम्युनिटीज हैं, बहुत जगह ऐसे समाज बने हुए हैं ना कि जिनके अपने सामाजिक कार्यक्रम होते हैं, वहां पर आप समझा सकते हैं लोगों को कि ये क्यों क्यों गलत है हमारे समाज के लिए, लेकिन इस पर जरूर एक गाइडलाइन आनी चाहिए कि आईपीसी 375 को तुरंत के तुरंत चेंज किया जाए। 498 पर तो खैर उन लोगों ने छोड़ ही दिया है, हम लोगों ने होप ही छोड़ दी है, पर एटलीस्ट आईपीसी 375 पर बात होनी चाहिए। SC/ST act भी हम लोग अभी आशा छोड़ चुके हैं कि कोई बात करेगा इस पर, लेकिन बिना बात के जब भी आप कंसेंट की बात करें, या तो आप कंसेंट को पूरी तरह से डिफाइन कीजिए कि कंसेंट माने क्या, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है इन सारे जजमेंट्स के बीच।
जी, ये मैं बिल्कुल सहमत हूँ आपसे। और कंसेंट एक ऐसा इशू है जिसको आपने आज दे दिया और बैक और post dated withdrawal of consent जो है यह नेचुरल जस्टिस के विरुद्ध है।
एग्जैक्टली। ये जो ज्योति जी ने जो लॉ बोले, जैसे SC/ST act है, वो ये सारे नेचुरल लॉ ऑफ जस्टिस के बिल्कुल विपरीत जाते हैं।
जी,
और सबका टारगेट अगर आप देखेंगे तो हिंदू बनता है, पुरुष बनता है, सवर्ण बनता है। तो एक डिजाइन दिखाई देता है सारे के पीछे।
वो डिजाइन है ये सर कि सोसाइटी को नेचुरल ऑपरेसर्स और नेचुरल विक्टिम्स में बांटा गया है। तो जो वामपंथी थॉट प्रोसेस है कि कुछ लोग, the groups, there are groups that are declared natural oppressors and there are groups that are declared natural victims. तो यह जो इस थॉट प्रोसेस को, इस पूरे सोसाइटी को डिफाइन करने का यह जो परफॉर्मा है, इसको चैलेंज किए जाने की आवश्यकता है।
जी, तो इसका मतलब ये हुआ कि जो live-in relationships है, इसका फायदा ना तो पुरुष को हो रहा है ना लड़कियों को हो रहा है, लेकिन समाज को इसका नुकसान हो रहा है। और वो फोर्सेस जो इंडिविजुअल लिबर्टी के अगेंस्ट है, हालांकि वो इंडिविजुअल लिबर्टी के नाम पे सारा कुछ करती है, वो इसका फायदा उठाएंगी, क्योंकि एक इंडिविजुअल अब एक ऑल सुप्रीम स्टेट के सामने एक भिखारी की तरह खड़ा होगा। अल्टीमेटली सब उस दिशा में हमें लेके जा रहा है। प्रश्न है एक दो, वो ले लेता हूं मैं। रविंद्र जी हैं, liberalism, feminism biggest danger, majority H boy छपरी, majority educated H girl characterless, worse situation worse in west, people converting Islam. कई चीजें बोल दी इन्होंने थोड़े शब्दों में, गागर में सागर समेट दिया इन्होंने। <laughs>
हर चीज को थोड़ा थोड़ा एग्जेजरेट कर दिया है, मतलब जनरलाइज और एग्जेजरेट कर दिया है, but more or less he has pointed out important.
Siddharth ji धन्यवाद आपका सुपर स्टिकर के लिए। और इसमें अच्छा एक वो आयोग वाला भेजो जरा।
Shantanu Kulkarni, married males will have to keep consent forms in their bedroom. <laughs> Meme चला।
हाँ, in future, so in future this is possible that you have to keep all the records, also keep CCTV camera, जज लोग एंजॉय करेंगे बैठ के फिर वहां पे।
<laughs> पर अगर हम इस सारे को देखें, बहुत बहुत डेंजरस सिचुएशन है। RP, that's the problem of Hinduism. It has no morality. Fornication, sin, crime must punished heavily. That's fundamental. Who care? False case, bad for boy, MG Tao, bullshit. It has no. That's the problem of Hinduism. It has no morality. ये क्या बात है? समझ में नहीं आया भाई। ऐसा कहना चाह रहे हैं क्या? Fornication, sin, crime must be punished heavily.
ये संसार करने,
I don't think you should, नहीं, I don't think you should punish, because that is also very very inhuman the way they punish. Islam में जैसे वो पत्थर मार के पनिश करते हैं, that is also very very inhuman. But definitely जो हाँ ये वो एडल्ट्री अभी तक जो है क्राइम था, ठीक है, कुछ साल पहले तक एडल्ट्री क्राइम था। मेरे ख्याल से मोदी जी की गवर्नमेंट आने के बाद से एडल्ट्री क्राइम नहीं रहा है, ठीक है। तो उसके बाद से ये वाले केसेस बहुत ज्यादा इस तरह के बढ़े हैं, जहां लड़कियां भाग गई या मैरिड लड़कियां भाग गई या अफेयर्स चल रहे हैं, आप कुछ कर ही नहीं पा रहे, it's not a crime any more. आप उसके आधार पर तलाक ले सकते हो, पर उसमें भी 100 पचड़े हैं। तो that is what he wants to say. Punish, इस पर भी इन्होंने ये हल्ला मचाया था कि it's regressive adultery, सबको चॉइस है, वो जाकर कहीं और अफेयर कर सकता है, पर लड़के के लिए तो है अभी भी सजा, उसको तो आप 498 में फंसा दो, 10 चीजों में और फंसा दो, पर लड़कियों को तो आप नहीं फंसा सकते। आपकी पत्नी का कहीं और अफेयर आप कुछ कर ही नहीं सकते। आप वीडियो दिखा दीजिए कोर्ट में जाके जज को, जज कहेगा ये अपराधी नहीं है। मेरे ख्याल से ऐसा कुछ कहने की कोशिश करें। देखिए उस तरह का पनिशमेंट देना, हाँ वो मैं मानती हूँ बहुत इनह्यूमन है, और there should be some penalty. और ये एटलीस्ट तलाक तो आसान कर देना चाहिए जब ये पता लग जाए कि हाँ लड़की का कहीं अफेयर चल रहा है, इतना तो करना चाहिए।
नहीं, पर मुझे तो लगता है कि जो अभी हमारे प्रेजेंट CJI हैं, उन्होंने कहा था कि शादी कर लिया तो the man does not, क्या था, क्या टर्म थी वो?
the man is not the owner of the sexuality of his wife.
हाँ हाँ हाँ, does not owns, हाँ own
हाँ, is not the owner of the sexuality of his wife.
owner, हाँ उन्होंने ओनर शब्द यूज किया था, वो तो एक अलग लेवल पे खेल रहे हैं।
हाँ, that means the dice is heavily loaded against men, है ना?
Yes yes,
Sir, मैं कहूँगा dice is heavily loaded against family.
Hmm
Whichever way you see it, dice is heavily loaded. That is what they want. If they could, they could have, if they could achieve the same result by declaring men the victim and women the oppressor, they would happily do it.
hmm
They are interested in the final result of dissolution of the institution of family.
हाँ।
और इसीलिए जो मस्कुलिनिटी है उसे टॉक्सिक मस्कुलिनिटी कह के उसको मलाइन किया जाता है, ताकि पुरुषों में मस्कुलिनिटी ना बचे और जो महिलाएं हैं वो बिल्कुल कैरेक्टरलेस हो जाए।
टॉक्सिक बोल।
That is what they want.
हाँ, West में एक अभी शुरू हुआ है कि वहां की जो एडल्ट, मतलब एक जो सर्टेन एज क्रॉस कर चुकी है फेमिनिस्ट, उन्होंने कहना शुरू किया है कि मैस्कुलिनिटी is not toxic. क्या है, उनके बच्चे बड़े बड़े बेटे बड़े हो गए हैं, तो अब उनके लिए वो वापस उनके ऊपर आ रहा है कि वो एकदम डिसीजंस नहीं ले पा रहे हैं, उल्लू बन रहे हैं, और जो नई लड़की घर आ रही है वो शायद वो संपत्ति के बंटवारे में कुछ तो प्रॉब्लम हो रही है, वो चला के दिखा रही है और ये डिसीजन नहीं ले पा रहा है लड़का। तो अब उन्होंने कहना शुरू किया है, जैसे कि मैं सुन रही थी अभी कुछ दिन पहले जो है दो एक एमा वॉटसन को भी मैंने सुना था कि it's not toxic masculinity. मैंने सोचा ये क्या हो गया इनको, समझ में आया कि थोड़ा कुछ scenario change हो रहा है।
Emma Watson, Emma Thompson,
Emma Thompson, Emma Watson ने भी कहा था, थॉम्सन ने भी कहा था, वो हैरी पॉटर वाली ने भी कहा था कि it's going against men, it's not like that.
Emma Watson तो बच्ची है। अच्छा,
मैंने सोचा ये इनको क्या हो गया, तो फिर समझ में आया कुछ सिनेरियो हुआ है ऐसा, इनके घरों में कुछ कुछ प्रॉब्लम्स इनको दिखनी शुरू हो गई हैं अब, तो अब ये बोलेंगे।
जी।
मस्कुलिनिटी से एक समस्या सबसे बड़ी यह है कि मेन की मस्कुलिनिटी को टेम किए बिना ह्यूमैनिटी को इंस्लेव किया जाना संभव नहीं है। That is their biggest problem.
बिल्कुल ठीक
बिल्कुल।
जी। पंडित मिश्रा जी हैं, प्रणाम गुरुदेव, प्रणाम पंडित जी। भारत विश्व गुरु सुपर पावर होने का सपना पालता है, 10 साल बाद हमारा समाज कैसा होगा, इस पर ज्योति जी और नीरज जी के विचार। ज्योति जी,
किस मामले में क्या है प्रश्न?
10 साल बाद हमारा समाज कैसा होगा, इस पर ज्योति जी के विचार।
<laughs> अच्छा, मेरा जो एनालिसिस है उस हिसाब से पॉपुलेशन, वो सबका एनालिसिस वही है। अगर आप न्यू वर्ल्ड थ्योरी और ये सब कुछ पढ़ेंगे, न्यू वर्ल्ड ऑर्डर, हमारी पॉपुलेशन डिक्लाइन होगी, उसके विभिन्न कारण है। एक कारण ये भी है कि मैरिजेस डाउन जाएंगे, वो वर्ल्ड वाइड डाउन है, हमारे कोई हम ही नहीं है, हम थोड़ा पीछे चल रहे हैं, पर वो होगा। और बहुत सारे लड़के अभी से ही मना कर रहे हैं कि विवाह नहीं करना। मेरे अपने परिवार में 3 लड़के हैं जिनको सब लोग समझाते हैं, मैं इसलिए नहीं समझाती हूँ कि फिर वो कहेंगे आप तो मतलब आपको तो सब पता है, आप क्यों बोल रही हैं बुआ, तो इसलिए मैं नहीं बोलती। <laughs> तो ये वर्ल्ड वाइड, हमारा यहाँ वर्ल्ड वाइड डाउन जा रहा है, इंडिया में भी डाउन जाएगा। मेरा आकलन ये है कि अगर हिंदू समाज ने एक इमरजेंसी के तौर पर इसको नहीं समझा बैठकर, तो सबसे ज्यादा असर हमारे ऊपर आने वाला है, क्योंकि हम वैसे भी लिबरल हैं। मतलब जब लोग कहते हैं ना लिबरल लिबरल, तो मुझे लगता है कि हिंदुओं से ज्यादा लिबरल कोई नहीं है, तो हमारे ऊपर इसका प्रभाव आएगा, इसलिए हमें बहुत जल्दी बैठकर सोचना होगा। जो है ये जिस तरह से हो रहा है, मेरा पहला तो यही है कि हमारी जनसंख्या डाउन जाएगी, क्योंकि मैरिजेस कम होंगी धीरे धीरे से।
कि ज्योति जी की आवाज़ थोड़ी थोड़ी कट रही है। जी पंडित जी, जो आपने प्रश्न पूछा है, वैसे तो मेरे पास कोई क्रिस्टल बॉल नहीं है जिसे देख के मैं बता पाऊँ, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये जो 2024 से 29 वाले 5 वर्ष हैं बड़े क्रूशियल होने वाले हैं, क्योंकि अभी तक तो पिछले 4 साल से हम विनाश की ओर बड़ी स्पीड से बढ़ रहे हैं।
हाँ हाँ
जिस तरह से हमने देखा है कि सिविलाइजेशनल मैटर्स पे जो हमारे डिसीजन लिए जा रहे हैं पॉलिटिकल क्लास के द्वारा, वो बड़े अनपेक्षित, अनएक्सपेक्टेड हैं और जो सिविलाइजेशन का किसी भी तरह से भला नहीं कर सकते वो हैं। और जैसे विषय पे आज हम बात कर रहे हैं, मुझे तो लगता ही नहीं इस पे कोई सोच भी रहा है, इस पे एक्ट करने की तो बात किया, कम से कम जो पार्लियामेंट के लेवल पे मुझे लगता है कि इस पे सोच नहीं रहे हैं। वो मेरी एरोगेंस हो सकती है, पर मेरा अपना जो रीडिंग है वो ऐसी है। और अगर हमने प्रोएक्टिवली सिटीजन्स के रूप में इसके खिलाफ काम नहीं किया तो पॉलिटिकल क्लास को इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, उनको ना उन्हें ये समझ में आ रहा है कि किस तरह की भयानक स्थिति आई हुई है।
हाँ, ये आपने एकदम सही कहा कि पॉलिटिकली किसी को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, हमको फर्क पड़ेगा।
हाँ, वो अपनी छोटी छोटे बड़ी क्षुद्र से लेवल की चीजों में उन्हीं में फंसे maximum most of these people.
Hmm.
Siddharth Apte ji, क्या वामपंथियों द्वारा खेला गया यह खेल है शादी व्यवस्था को खत्म करने का? जिस प्रकार पहले पंडितों को फिल्मों में बुरा बताया जाता था, उसी प्रकार आज के विज्ञापन भी शादी को बुरा बता रहे हैं। राजीव जी।
हाँ।
मैं हमेशा परिवार को पावर का सबसे बड़ा सोर्स मानता हूँ। मेरा एक इक्वेशन है कि power is your ability to take decision on behalf of others. So family is the institution where most decisions are taken. Economic decisions, personal decisions, any kind of decision, maximum number of decisions are not taken either at individual level or at state level. सरकार बहुत सारे निर्णय नहीं लेती कि आप कहाँ रहेंगे, क्या करेंगे, अपने बच्चों को क्या पढ़ाएंगे, क्या सिखाएंगे। सबसे अधिक निर्णय परिवार के स्तर पर लिए जाते हैं। तो अगर कोई व्यक्ति निर्णय लेने की इस इंस्टीट्यूशन को पर कब्जा कर ले तो he can unleash a massive amount of, he can release a massive amount of power out of the hands of people and take control of. तो वामपंथियों की नजर परिवार नाम की व्यवस्था पर इसलिए है because it is the center of most decisions and they want to usurp that power. तो
जी।
इसलिए और भारत में ही नहीं, पूरी दुनिया में right from the time of Karl Marx, Karl Marx की अपनी राइटिंग में से लेकर कम्युनिस्ट रशिया के अंदर फैमिली के इंस्टीट्यूशन को तोड़ा गया, उन सबको लेकर आप कहीं भी देखें तो राइट फ्रॉम वेरी बिगनिंग, और सिंपली उसका रास्ता बदल दिया गया है। उसको पहले जिस काम को गवर्नमेंट डिक्टेट से और पार्टी के ऑर्डर से किया जाता था कम्युनिस्ट रशिया में, उसी काम को वेस्टर्न वर्ल्ड में लिबरलिज्म के नाम पर, फ्रीडम के नाम पर किया गया। लेकिन इनके निशाने पर परिवार नाम का इंस्टीट्यूशन हमेशा रहा है और उसका कारण वो पावर है that rests in the family.
Ji. Ritika Devi, dear fools, you have internalized consent-based morality, which is liberal argument. By this logic, consensual incest okay, consensual necrophilia, animal okay.
ये नेक्रोफिलिया में कंसेंट कैसे आया, कोई बताएगा जरा मुझे? How will a dead body give consent?
<laughs>
How does an animal give consent?
हाँ जी।
उन्होंने पहले ही फूल कह दिया ना, तो उन्होंने मान भी लिया कि हम हैं।
नहीं, मैंने उनकी बुद्धिमत्ता का हम ये पूछते हैं कि कंसेंसुअल नेक्रोफिलिया कैसे हो सकता है, एक डेड बॉडी कैसे कंसेंट देता है, हम ये जानना चाहते हैं।
नहीं,
चलिए रितिका जी, बहुत बहुत
कंसेंसुअल इंसेस्ट का प्रश्न अभी भी है।
हाँ।
Consent based morality which is the liberal argument. अब जरा इनके क्वेश्चन में कुछ काम का है तो जरा देखें।
नहीं, वो उन्होंने स्टेटमेंट देनी थी, वो दे दी है। नेक्स्ट लेते हैं, पंडित मिश्रा जी हैं। डॉक्टर राजीव भी कुछ बोले प्लीज। अच्छा, आज इन्हें लगा कि आप कम बोले हैं डॉक्टर साहब।
नहीं, <laughs> इन्होंने जो प्रश्न पूछा था उन्होंने स्पेसिफिकली आपके और ज्योति जी के नाम से पूछा था।
<laughs> अच्छा, वो शायद इसीलिए उन्होंने एडेंडा लगा दिया साथ में, ये एडेंडम है उसके लिए।
हाँ, तो इसलिए हाँ कि मेरे हिसाब से 10 वर्ष बाद समाज कैसा होगा यह प्रेडिक्ट करना आसान नहीं है।
तो आप बताइए कि 10 साल बाद जी।
आप 10 साल पहले प्रेडिक्ट कर सकते थे कि 10 साल बाद आज का समाज कैसा होगा? किसी ने 2013
मेरा इंटरनेट पर
में किसी ने सोचा था कि 2023 में हमारा समाज कैसा होगा, हम किन विषयों पर बात कर रहे होंगे? तो यह प्रेडिक्ट करना किसी के लिए भी संभव नहीं है कि 10 साल बाद समाज कैसा होगा। 10 साल में नई पीढ़ी बड़ी हो जाती है, नई पीढ़ी ही दिशा निर्धारित करती है, वही निर्धारित करते हैं कि अगला समाज कैसा होगा। यह सब कुछ इस पर निर्भर करेगा कि हम अगली पीढ़ी से कितना कम्युनिकेट करते हैं और उनको अपने कंसर्न्स कितने उनसे शेयर कर पाते हैं, यह इस पर डिपेंड करेगा।
जी, ओके जी। तो ये थे आज के प्रश्नोत्तर। और मैं तो सोच रहा था कि आज हम किसी कंक्लूजन पे पहुंचेंगे कि ये जो सब चल रहा है इसमें लड़कों को फायदा है लड़कियों को फायदा है, लेकिन <laughs> निकला तो ये कि सभी को नुकसान है इसमें, केवल वो जो राक्षस ये नैरेटिव चला रहे हैं उनको इसमें फ़ायदा हो सकता है।
हम्म।
तो हम सबको कंसर्न सिटीजन होने के नाते, अपनी भावी पीढ़ियों के अभिभावक होने के नाते इन सब चीज़ों से बचने की आवश्यकता है। और यही मुझे लगता है आज का टेक होम मैसेज तो यही है। तो इसी के साथ राजीव जी, ज्योति जी, दर्शकों की ओर से बहुत बहुत आभार जुड़ने के लिए।
बिल्कुल।
एक बार फिर से जन्माष्टमी की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं।
जय श्री कृष्ण।
जय श्री कृष्ण।
जय श्री कृष्ण।
और दर्शकों से निवेदन, शेयर लाइक सब्सक्राइब करें, पत्रम पुष्पम करते रहें ताकि हम और ज़्यादा कंटेंट को जनरेट कर सकें।